Okay guys, very good morning to all of you. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. सभी देवियों, सज्जनों, भाइयों, बहनों, मित्रों, सभी को मेरी तरफ से वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। उम्मीद करते हैं आप लोग एकदम बढ़िया हो, जोरदार हो, तूफानी हो, ताबड़तोड़ हो, छा रहे हो, मचा रहे हो। सबकी लाइफ एकदम जोरदार चालू है, किसी की भी लाइफ में कोई भी चीज की कमी नहीं, कोई भी चीज की दिक्कत नहीं, कोई भी चीज की परेशानी नहीं, और सब एकदम मचा रहे हैं। So, very good morning to all of you and welcome to the mega marathon of financial statements of companies, जहां पे हम आज के लेक्चर में और कल के लेक्चर में आपका सबसे favourite topic financial statements of companies cover करने वाले हैं। सर, ये आपको किसने कह दिया ये हमारा फेवरेट टॉपिक है? हम तो सर ऐसे टॉपिक्स को एग्जाम में यूं छोड़ के जाते, उसको ऐसे देखते और देखकर पन्ना पलट लेते कि ये टॉपिक हमारा अटेंशन डिजर्व नहीं करता, और आप कहते हो ये हमारा फेवरेट है। <laughs> मेरे को पता है ये आपका फेवरेट नहीं है। आप लोग एग्जाम में इसको किस कदर छोड़ के जाते हो, आप इसकी तैयारी किस कदर करते हो, accounts पढ़ते पढ़ते आप ऑडिट में, ऑडिट के मोड में घुस जाते हो। इसीलिए आज मैं सबसे पहला Mega Marathon में ये टॉपिक लेने वाला हूं, और ये जो टॉपिक है इसको आपको पूरा प्रैक्टिकली समझा के, प्रैक्टिकली इसके क्वेश्चंस करवा के आपके ये टॉपिक में आपको फुल कमांड दिला दूंगा आज के ढाई और कल के ढाई, टोटल पांच घंटों में। यस, तो आज के जो ढाई घंटे हैं, कल के जो ढाई घंटे हैं, fifth and sixth of October, दोनों दिन ग्यारह बजे से लेके ढाई घंटे तक ये टॉपिक होगा। पांच घंटे में financial statements को हम पूरा यहां पे कवर कर लेंगे। तो सर क्या-क्या चीजें कराओगे? पीएनएल और बैलेंस शीट कैसे बनाना, उसमें हर एक चीज क्या होती है, क्यों होती है, सारे लॉजिक्स कवर करना, उसके क्वेश्चंस करना, मैनेजरियल रेम्यूनरेशन का टॉपिक समझना, उसके क्वेश्चंस करना, डिविडेंड का टॉपिक समझना, उसके क्वेश्चंस करना, ये सारी चीज हम यहां पे करने वाले हैं आज और कल फिफ्थ और सिक्स्थ अक्टूबर को। अगर मैं बात करूं आज और कल के बाद, तो seventh and eighth of October को आपको क्या चीज करवाने वाला हूं। Seventh and eighth of October में आपको करवाने वाला हूं ब्रांच accounting, ठीक है। तो seventh and eighth of October मतलब परसों और नरसों ब्रांच accounting होने वाला है, अनदर मेजर टॉपिक जो आप एग्जाम में छोड़ के जाते हो। यस, तो एग्जाम में आप ये भी टॉपिक छोड़ के जाओगे गारंटीड, कसम से ये आपको बता रहा हूं कि ब्रांच accounting भी बच्चे आ, कौन करेगा ये यार, क्या टाइम पास चीज है। तो सात और आठ तारीख को ये भी चीज होने वाली है, इसका भी लेक्चर बन के आपको यहाँ पे इसी चैनल पे मिल जाएगा। और ये भी टॉपिक इस कदर करेंगे कि आपका ब्रांच accounting का पूरा डर निकल जाएगा, एक एक लॉजिक क्रिस्टल क्लैरिटी से दिमाग में बैठ जाएगा।
तो यहाँ पे यारो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगले चार दिन, आज कल परसों नरसों, ठीक है। ये चार दिन इज्जत से करो, एकदम बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो, आपका, आपका, आपका बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पे ब्रांच accounting भी हो जाएगा, financial statements ofcompanies भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो अब हम स्टार्ट करते हैं आज के हमारे लेक्चर से financial statements ofcompanies के साथ। यस, और सभी लोग यहाँ पे तैयार हो, मैं ऐसी करता हूं, उम्मीद सभी लोग तैयार हो। सर कैश फ्लो स्टेटमेंट होगा, कैश फ्लो स्टेटमेंट आगे होगा। सर एडवांस्ड accounting का होगा, वो भी होगा, आपको शेड्यूल बता दिया जाएगा। ओके सर, आप कितना अच्छे से जानते हो हमारी प्रिपरेशंस को, मेरे को पता है कौन से टॉपिक बच्चे करेंगे कौन से नहीं करेंगे, तो मेरे को सब पता है आप लोग किस पे ज्यादा ध्यान दोगे किस पे नहीं दोगे, ठीक है। चलिए let's start, let's start, let's start. तो अभी हम स्टार्ट करते हैं ये चीज के साथ, financial statements ofcompanies. Okay, आप लोग सब तैयार हो तो स्टार्ट करें आज के इस टॉपिक के साथ। Lecture number one, this is the lecture number one of financial statements of companies. सभी लोग तैयार? Everybody ready? Yes, this is what, this is lecture one. तो लेक्चर वन के साथ हम करते हैं स्टार्ट। ये लेक्चर थोड़ा पतला नहीं दिख रहा क्या, छोटा नहीं दिख रहा क्या? अब बराबर दिखना चाहिए, दिख ही नहीं रहा लेक्चर। ये भी छोटा दिख रहा है और बड़ा, अपने को क्या है, अपन दिखेंगे, बराबर दिखना चाहिए भाई, ऐसे कंजूसी नहीं चलेगी। हाँ अब बराबर दिख रहा है, फिर भी छोटा है पर ठीक है दिख रहा है, देख लो लेक्चर वन, दिमाग खराब। ओके चलिए let's start, let's start, let's start. अब सर यहां पे ना हमने ये टॉपिक पढ़ा हुआ है, ये टॉपिक में ना हमको सर ये भी पता है कि क्या-क्या चीजें इसमें होती है। पीएनएल बनाने का है, बैलेंस शीट बनाने का है, और वो दोनों कंपनीज एक्ट के अनुसार बनाने का है। एकदम बेहुदा, एकदम बकवास, एकदम घटिया, एकदम रद्दी टॉपिक सर, हमको कुछ नहीं समझता सर इसमें। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए सर पीएनएल, ऐसा कैसा पीएनएल, ये पीएनएल का पूरा फॉर्मेट यहाँ पे दिया हुआ है। छी सर छी, ये क्या है? यहाँ पे पढ़ो सर, एक एक करके चीजें पढ़ो, आप खुद ही पढ़ लो ना सर, आपको समझ जाएगा ये क्या है। सबसे पहले ये यहाँ पे देखो पीएनएल लिखा है, पीएनएल में यहाँ पे लिखते हैं revenue from operation, other income, फिर टोटल इनकम आ गई, टोटल रेवेन्यू। फिर एक्सपेंसेस पे आओ सर, एक्सपेंसेस। अब एक्सपेंसेस में देखो क्या क्या चीजें दी है। छी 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 छी। Cost of material consumed, purchase of stock in trade, changes in inventory of finished good, WIP, stock in trade, employee benefit expenses, finance cost, depreciation, amortization. ये क्या है sir? What nonsense is this? ऐसा कोई पीएनएल होता है? हमने बचपन में पढ़े सर पीएनएल, असली पीएनएल, बढ़िया पीएनएल, खट्टे करारे पीएनएल सर एकदम, जिसमें ऐसा हम बनाते थे क्या हमारा पीएनएल, यहां पे सारे लिखते थे इनकम्स और यहां पे सर सारे लिखते थे एक्सपेंस, और सर ये लिखने के बाद हमारी सारी की सारी दिक्कतें ही खत्म हो जाती थी, क्योंकि आ जाता था हमारे पास नेट प्रॉफिट और सर हमारा पीएनएल होता था कंप्लीट। सर ऐसा होता है पीएनएल।
ऐसा होता है। ये क्या छोले का भटूरा पीएनएल है सर, नॉनसेंस। बेटा यहां पे एक एक चीज का आज हम लॉजिक समझ लेंगे, क्यों है, काय को है, कौन सी चीज यहां पे क्या मतलब होल्ड करती है, ठीक है। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले पीएनएल की तैयारी के साथ, ठीक है। और पीएनएल में ये जितनी चीजें दी है ना, यहां से लेके यहां तक जो हमारा दिमाग खराब करती है, सबके लॉजिक समझ लेंगे, सबका मीनिंग समझ लेंगे, सबके मीनिंग को दिमाग में बिठा देंगे तुरंत के तुरंत। ओके, एवरीबॉडी रेडी स्टार्ट करने के लिए? एवरीबॉडी रेडी, एवरीबॉडी रेडी? सभी लोग अगर तैयार हो तो हम स्टार्ट करते हैं ये टॉपिक के साथ। All of you ready? Tell me quick, क्या सभी लोग तैयार है? सभी लोग तैयार है? सभी लोग तैयार है? Yes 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 yes, बताइए मुझे everybody. Yes, let's begin, let's begin, let's begin. चलो चलो चलो, सभी लोग अगर तैयार है तो स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक के साथ। स्टार्ट करेंगे आज के टॉपिक के साथ। अब यहां पे अगर आपको ये पीएनएल समझना है ना, ये वाला जो statement of profit and loss है, अगर आपको ये चीज समझनी है तो आपको समझना जरूरी है आपका जो बचपन में आप पढ़ते थे ट्रेडिंग अकाउंट। ये ट्रेडिंग अकाउंट आपको आता है क्या? ट्रेडिंग अकाउंट बचपन में हमने पढ़े थे? हाँ सर, ट्रेडिंग अकाउंट हमने बचपन में पढ़े थे। और सर जब हमने ट्रेडिंग अकाउंट बचपन में पढ़े थे तो ट्रेडिंग अकाउंट में हमने क्या-क्या चीजें पढ़े थे कि सर ट्रेडिंग अकाउंट में क्या आता है? ट्रेडिंग अकाउंट में सर सबसे पहले आता है ओपनिंग स्टॉक। हाँ सर, ओपनिंग स्टॉक आता है। आता है परचेज। हाँ सर, परचेज आता है। डायरेक्ट एक्सपेंसेस आते हैं। हाँ। फिर यहां पे ग्रॉस प्रॉफिट आता है। यस। और क्रेडिट साइड में क्या-क्या चीजें आती है? एक आता है सेल्स और एक आता है क्लोजिंग स्टॉक। सर यही चीज हमने ट्रेडिंग अकाउंट में पढ़े थे बचपन में। Yes sir, this is what we studied in the trading account in बचपन। इसी ट्रेडिंग अकाउंट को ये लोग यहां पे पूरा प्रेजेंट करते हैं। यहां पे अब मैं कुछ चीजें मार्क करने वाला हूं। सर कौन सी चीजें? यहां से लेके यहां तक, कहां से सर? ये तीन चीजें, ये तीन चीजें जो है ना यारो, ये है हमारा ट्रेडिंग अकाउंट, ये है हमारा ट्रेडिंग अकाउंट। सर क्या मजाक कर रहे हो? बेटा बिल्कुल मजाक नहीं कर रहा हूं, ये ट्रेडिंग अकाउंट की बात हो रही है। सर यहां पे क्या-क्या चीजें लिखी है? यहां पे लिखा है cost of material consume. Sir trading account में कहां था? है। Purchase of stock in trade, sir trading account में कहां था? है। Changes in inventory of finish good WIP stock in trade, sir trading account में कहां था बेटा? है। ये सारी की सारी चीजें हम काय की बात कर रहे हैं? We are simply talking about the trading account और कोई चीज की बात नहीं कर रहे। ठीक है सर, समझाओ। आप कह रहे हो ये सारी चीजें ट्रेडिंग अकाउंट से रिलेटेड है, ट्रेडिंग अकाउंट में कवर्ड है, तो ट्रेडिंग अकाउंट में कहां पर है? तो चलिए समझते हैं कि ये सारी चीजें हमारी ट्रेडिंग अकाउंट में कहां पे है। तो मैं सिंपल सा यहां पे ना एक ट्रेडिंग अकाउंट बनाएगा। ये मैंने बनाया यहां पे ट्रेडिंग अकाउंट। यस सर, ये आपने यहां पे बना लिया ट्रेडिंग अकाउंट। ओके, बहुत बढ़िया। ट्रेडिंग अकाउंट में क्या-क्या चीजें आती थी सर? आपने क्या-क्या चीजें बताया? सबसे पहली जो चीज आपने बताया वो था ओपनिंग स्टॉक। यस, तो यहां पे मैंने लिख दिया ओपनिंग स्टॉक।
सर ओपनिंग स्टॉक के बाद आपने क्या बोला, क्या आता है? परचेज आता है। हाँ मैंने यहां पे लिख दिया परचेज। परचेज के बाद सर आता है सेल, यस सर लिख दिया सेल। सेल के बाद क्या चीज आती है सर? क्लोजिंग स्टॉक आता है, ये मैंने लिख दिया यहां पे क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। फिर यहां पे क्या चीज आती है? यहां पे ग्रॉस प्रॉफिट आती है, यस सर ग्रॉस प्रॉफिट आता है। ये सारी चीजें मैंने यहां पे लिख दी, ठीक है, डन। अब मुझे आप लोग से ये जानना है, मुझे आप लोग से ये जानना है कि जब मैं बात करता हूं यहां पे मेरे ओपनिंग स्टॉक की, ओपनिंग स्टॉक मेरे पास कौन सी कौन सी चीजों का हो सकता है? आप खुद बताइए कि हमारे पास ओपनिंग स्टॉक क्या क्या चीजों का हो सकता है। क्या रॉ मटेरियल का ओपनिंग स्टॉक हो सकता है हमारे साथ? यस सर, रॉ मटेरियल का हो सकता है, तो opening stock of raw material. क्या डब्ल्यूआईपी का हो सकता है? यस सर, तो ओपनिंग स्टॉक ऑफ डब्ल्यूआईपी। क्या फिनिश गुड्स का हो सकता है? यस, ये भी हो सकता है। सर और एक चीज का ओपनिंग स्टॉक हमारे पास हो सकता है क्या, जिसको हम बोलते हैं stock in trade? Sir stock in trade क्या होता है? What is S I T, stock in trade? Stock in trade क्या चीज होती है? आज जैसे समझो ये पेन की बात करते हैं, ठीक है, मेरा काम है लैपटॉप बना के बेचना। लैपटॉप पे लिखने के लिए मैंने ये पेन भी देना है लोगों को कि तुम लैपटॉप पे डायरेक्टली लिख सको, तो लैपटॉप बना के बेचता हूं, उसके लिए मैं लैपटॉप का पूरा रॉ मटेरियल परचेस करता हूं, उसकी रैम, उसकी स्क्रीन, उसका ये, उसका वो, उसका मदरबोर्ड, उसके फैन, उसकी सारी चीजें, ये रॉ मटेरियल हो गया। उसको जब मैं कंपाइल कर रहा था, उससे लैपटॉप बना रहा था, बट पूरा फिनिश नहीं होगा तो डब्ल्यूआईपी हो गया। लैपटॉप तैयार हो गया तो वो आ, मेरा हो गया फिनिश गुड। अब ये पेन मैं डायरेक्टली किसी से बाहर से खरीदता हूं और इसको कस्टमर को बेच देता हूं। तो ये चीज क्या है? I am directly purchasing in the finish goods form और इसको मैं डायरेक्टली ट्रेड कर दे रहा हूं। मैं इसमें ना कुछ चेंज कर रहा हूं ना कुछ, डायरेक्टली यहां से लेके यहां पे ट्रेड कर दे रहा हूं। तो इसे कहते हैं स्टॉक इन ट्रेड। ऐसी चीज जिसको मैं डायरेक्टली क्या करता हूं, यहां से लेके यहां पे ट्रांसफर कर देता हूं, यहां से लेके यहां पे ट्रांसफर कर देता हूं, ठीक है, that is stock in trade. तो यहां पे मेरे पास ओपनिंग स्टॉक में raw material, WIP, finish good, stock in trade, चार चीज हो सकती है। वैसे ही मैं बात करूं अगर परचेज की, तो मैं परचेज कौन सी कौन सी चीज कर सकता हूं मुझे बताइए। सर परचेज एक आपने अभी हमको बताया कि आपने ये पेन स्टॉक इन ट्रेड को खरीदा और इसको बेचा, तो ये परचेज कर सकते हो। तो मैं परचेज यहां पे कर सकता हूं मेरा S I T, stock in trade. Yes sir, ये पहली चीज हो गई जो मैं परचेज कर सकता हूं। इसके साथ साथ और क्या परचेज कर सकता हूं मैं, मुझे बताइए और क्या परचेज कर सकता हूं। सर जो अगली चीज मैं परचेज कर सकता हूं वो है रॉ मटेरियल, है ना, रॉ मटेरियल। सर आप फिनिश गुड परचेज नहीं करोगे क्या? बेटा अगर फिनिश गुड परचेज करते हो तो उसको एसआईटी बोलते हैं। तो सर फिनिश गुड और एसआईटी में फर्क क्या है? बेटा एक जो फिनिश गुड टर्म यूज होता है वो उस चीज के लिए जो आपने अपने बिजनेस में रॉ मटेरियल से फिनिश गुड तक पूरा प्रोसेसिंग करके उसको बनाया, that is the finish good. Stock in trade क्या होता है? एक ऐसा फिनिश गुड जो डायरेक्टली उसी स्टेट में हमने बाहर से खरीदे और उसी स्टेट में हम बाहर बेच देंगे।
ऐसा फिनिश गुड जो तैयार हमने बाहर से लिए थे और उसको तैयार हम बाहर बेच देंगे, that is my stock in trade. तो फर्क समझे। तो क्या मैं परचेज में फिनिश गुड खरीदूंगा? नहीं, मैं एसआईटी खरीदूंगा, स्टॉक इन ट्रेड, और परचेज में मैं रॉ मटेरियल खरीद सकता हूं, बिल्कुल। उसके बाद सेल, सर हम सेल कौन सी कौन सी चीज की कर सकते हैं? तो सेल एक तो मैं फिनिश गुड का करूंगा और एक मैं एसआईटी का करूंगा। ना मैं रॉ मटेरियल बेचूंगा ना मैं डब्ल्यूआईपी बेचता हूं। सर रॉ मटेरियल क्यों नहीं बेच सकते? आपने क्या किया, लैपटॉप बनाने के लिए रैम लिया और रैम को ऐसे के ऐसे बेच दिया, तो बेटा वो एसआईटी हो गया, क्योंकि जिस कंडीशन में लिया उसी कंडीशन में बेच दिया, तो वो रॉ मटेरियल नहीं है, वो एसआईटी है। ओके, नेक्स्ट चीज क्लोजिंग स्टॉक। अब कौन सी कौन सी चीजों का मेरे पास हो सकता है? तो sir closing stock of raw material, of WIP, of finish goods and of SIT, ये चीज सभी के दिमाग में गई। तो ये मैंने आपको बताया opening stock, purchase, sale, closing stock मेरे पास कौन सी कौन सी चीजों का हो सकता है। बिल्कुल सर आपने ये चीज बताया। अब इससे देखो, सबसे पहले मैं यहां पे बात करता हूं कौन से चीज की। सबसे पहले मैं इन चीजों में से उठाता हूं क्या, मेरा रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल को मैं यहां पे उठाता हूं और रॉ मटेरियल से एक मीनिंग लिखाता हूं। सर मेरे पास ना जो opening stock of raw material था वो कितना था? Opening stock of raw material था 500 यूनिट्स, ठीक है, यस। फिर मैंने परचेज किया रॉ मटेरियल 1000 यूनिट्स, यस, और उसमें से क्लोजिंग स्टॉक में बच गया सर मेरे पास 300 यूनिट्स। मतलब सर अब क्या हो गया, देखिए मेरे पास 500 यूनिट था, 1000 खरीदा, टोटल कितना हो गया 1500। 1500 में से साल के अंत में कितना बचा, 1500 में से साल के अंत में कितना बचा 300। सो तो सर 1200 यूनिट्स मेरे क्या हो गए सर, 1200 यूनिट्स तो मेरे कंज्यूम हो गए। मेरे कंज्यूम कितने यूनिट्स हो गए, कंज्यूम्ड रॉ मटेरियल कंज्यूम जो है वो है 1200 यूनिट्स, 1200 यूनिट्स। ये चीज सभी को समझा, ये चीज सभी को समझा। यस सर, मेरे रॉ मटेरियल कंज्यूम कितना हुआ, ये 500, ये 1000, 1500 हो गए, जिसमें से 300 बचा, तो अब कंज्यूम हो गया 1200 यूनिट। यस सर, ये 1200 यूनिट को अगर मैं कॉस्ट पर यूनिट से मल्टीप्लाई कर दूं इनटू कॉस्ट पर यूनिट, तो मेरे पास क्या आ जाएगा sir, cost of raw material consumed. ये चीज आ गई मेरे पास। यस सर, आपके पास आ गया cost of raw material consumed. Yes yes yes. तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास आ गया cost of raw material consumed. Everybody clear with this? यही चीज मेरे पास यहां पे पहली होती है। क्या चीज sir, cost of material consume, जिसमें हम क्या बताते हैं, हम यहां पे बताते हैं कि हमने रॉ मटेरियल कितना कंज्यूम किया है।
हमने रॉ मटेरियल कितना कंज्यूम किया है। तो सर इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है sir? This is simply what, ये होता है हमारा opening stock of raw material plus purchase of raw material minus closing stock of raw material. ये चीज सभी को क्लियर हो गया, ये चीज सभी को क्लियर हो गया। What is cost of material consumed? Sir यहां पे रॉ मटेरियल की बात हो रही है जिसमें opening stock plus purchase minus closing stock of raw material आ गया। सभी के दिमाग में गई, सभी के दिमाग में गई ये चीज, सभी के दिमाग में गई। किसी को इसमें कोई भी doubt, anybody having any doubts? No doubts, no doubts, no doubts, no doubts. आगे बढ़े, यहां से आगे बढ़े। अब देखो ट्रेडिंग में अगली जगह हो, जो जो चीजें मेरी हो गई है ना उसको यहां पे हाईलाइट करते जा रहा हूं। तो देखो रॉ मटेरियल पूरा हाईलाइट हो चुका है। अब देखो परचेज पे आइए। अरे यार ये बार बार ऐसे मूव क्यों हो रहा है? Just give me a moment. ये पाम रिजेक्शन, इसमें कुछ इसका stylus and palm rejection, palm rejection कहाँ है वे? इसको बंद करके देख लेते हैं। चलो ठीक है। अबे अब तो यहां से हिल ही नहीं रहा, ये तो गलत हो गया। इसको हाँ कर देते। हाँ ठीक है, अब ठीक है, ओके चलो। तो अब क्या चीज हो गई सर, हमने ना यहां पे रॉ मटेरियल वाली चीजें पूरी ले ली। अब इसके बाद सर हम आते हैं कहां पे, इसके बाद हम आते हैं परचेज पे। जब मैं परचेज पे आता हूं, जब मैं यहां पे परचेज में आता हूं तो परचेज में रॉ मटेरियल तो मेरा लेके हो गया, तो परचेज में अब एक ही चीज बची, क्या चीज? Purchase of stock in trade. तो अगली चीज यहां से मैं ले लेता हूं purchase of stock in trade. और ये जो purchase of stock in trade है ना, ये मेरी यहां पे अगली चीज हो जाती है purchase of stock in trade. देखो एज इट इज यहां पे इन्होंने लिख दी purchase of stock in trade, ठीक है। हाँ सर इन्होंने लिख दिया purchase of stock in trade. मतलब ये क्या है सर, ये वो फिनिश गुड्स है जो मैं डायरेक्टली परचेज करके क्या कर देता हूं, इसको डायरेक्टली परचेज करके सेल करता हूं। ये फिनिश गुड्स मैं अपने रॉ मटेरियल से नहीं बना रहा हूं, बाहर से जिस कंडीशन में खरीदा उसको इसी कंडीशन में बेचने भी वाला हूं। So this is purchase of stock in trade. अब सर देखो अब क्या बचा हमारे पास सर, अब हमारे पास यहां पे सेल पे आइए, सेल पे आइए। तो सर जब मैं सेल पे आता हूं तो सेल में ना एक तो फिनिश गुड की सेल है और एक एसआईटी की सेल है। इसको पता है क्या बोलते हैं, इसको यहां पे बोलते हैं, ये जो मेरा दोनों सेल है उसको बोलते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस। क्या चीज बोलेंगे इसको? Revenue from operations, revenue from operations, ये चीज यहां पे इसको बोलते हैं। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस मतलब क्या चीज होती है? What do we mean by revenue from operations? Sir मैंने अपना लैपटॉप बेचा, फिनिश गुड बेचा, हाँ। मैंने ये पेन बेची जिससे मैं लिख रहा हूं, ये पेन बेची तो स्टॉक इन ट्रेड बेचा। यही तो मेरे बिजनेस ऑपरेशंस है। वो बिजनेस की जो ऑपरेशंस है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी, उससे जो रेवेन्यू हो रहा है that is revenue from operations. ये मैं कहां पे लिखता हूं, ये आ गया मेरा revenue from operation. Revenue from operation में क्या चीज आती है सर? इसमें आता है sale, sale of what? Sale of finish good and sale of what? Sale of stock in trade. ये चीज सभी को क्लियर, ये चीज सभी को क्लियर। यस सर, ये चीज वेरी इजी आ गया यहां पे। उसके बाद सर क्या चीज है, उसके बाद क्या चीज है? अब मेरा ये भी हो गया, सेल भी पूरा कवर हो गया। यस सर, सेल भी आपका पूरा कवर हो गया। अब बचा क्या है सर? देखो हमारे पास ना अब सिंपल सी दो चीजें बची है। एक तो ये W I P finish good और स्टॉक इन ट्रेड का ओपनिंग स्टॉक, और यहां पे W I P finish good और स्टॉक इन ट्रेड का क्लोजिंग स्टॉक। तो सर देखो, अगर ये तीन मिला के मेरे पास ओपनिंग स्टॉक था से फॉर एग्जांपल 1000 यूनिट्स, और यहां पे क्लोजिंग स्टॉक था 1200, ठीक है, यूनिट्स नहीं, अभी रुपीस में ले लेते, ठीक है, चलो रुपीस में ले लेंगे, यूनिट्स नहीं लेंगे, रुपीस में लेंगे। तो यहां पे सर समझो इसका टोटल था 1 लाख रुपए का ओपनिंग स्टॉक, और यहां पे जो क्लोजिंग स्टॉक था तीनों मिला के वो था 1,20,000 रुपए का। तो सर देखो, हम बचपन से ना एक चीज पढ़ते आ रहे हैं, हम बचपन से क्या पढ़ते आ रहे हैं कि जब हमारा closing stock is greater than the opening stock, closing stock क्या है, greater than the opening stock, तो क्या होता है, हमारा प्रॉफिट बढ़ता है। ये चीज पढ़े है कि नहीं कि अगर मेरा closing stock is greater than the opening stock तो इससे क्या होगा सर, मेरा प्रॉफिट ना 20,000 से यहां पे ज्यादा होगा। पढ़े हैं? यस। तो यहां पे सर क्या है, मेरा ये जो प्रॉफिट है ना वो 20,000 से इंक्रीज होगा। वो 20,000 से इंक्रीज क्यों होगा sir? Because my closing stock of W I P finish good and क्या चीज, रॉ मटेरियल नहीं, stock in trade is greater than the opening stock of W I P finish good and stock in trade. 20,000 से ज्यादा है तो मेरा प्रॉफिट भी 20,000 से बढ़ेगा। यस सर, प्रॉफिट 20,000 से बढ़ा, उसको मैं ऐसा भी बोल सकता हूं कि मेरा इन्वेंटरी जो चेंज हुआ है, मेरा इन्वेंटरी कितने से चेंज हुआ है, मेरा इन्वेंटरी 20,000 से चेंज हुआ है। तो ये चीज को अब ये लोग यहां पे लिखते हैं चेंजेस इन इन्वेंट्री। देखो इन्वेंट्री का चेंज हुआ है, finish good, WIP, stock in trade, और ये जो इन्वेंट्री चेंज हुआ है इससे क्या हुआ सर, इससे मेरा प्रॉफिट इंक्रीज हुआ 20,000। अब अगर मेरा प्रॉफिट 20,000 से इंक्रीज हुआ और सर इसको अगर मैं ये एक्सपेंसेस के हेड के अंदर दिखा रहा हूं, इसको अगर मैं यहां पे एक्सपेंसेस के नाम से दिखा रहा हूं, तो सर एक्सपेंसेस में प्रॉफिट को ब्रैकेट्स में दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे? यस सर। तो यहां पे हम क्या करते हैं, चेंजेस इन इन्वेंट्री के कारण अगर मुझे प्रॉफिट हो रहा है तो वो प्रॉफिट को हम ब्रैकेट्स में दिखाते हैं।
सर प्रॉफिट कब होगा? When the closing stock will be greater than the opening stock, तब प्रॉफिट होगा, उसको हम ब्रैकेट्स में दिखाएंगे। क्यों ब्रैकेट्स में दिखाएंगे? क्योंकि प्रॉफिट हो रहा है और मैं उसको एक्सपेंसेस के हेडिंग के अंदर दिखा रहा हूं। अगर लॉस होता, मतलब opening stock greater than the closing stock, तो लॉस होता, तो वो एक्सपेंसेस में लॉस दिखाने में हमको नेगेटिव में दिखाने की जरूरत नहीं। ये चीज सबके दिमाग में गई, ये चीज सभी के दिमाग में गई। तो अब देखिए अब क्या हो गया, मेरा यहां पे पूरा का पूरा ट्रेडिंग अकाउंट हो चुका है कवर, पूरा का पूरा ट्रेडिंग अकाउंट हो चुका है कवर। तो ये चीज सभी को क्रिस्टल क्लैरिटी से दिमाग में गई या नहीं? राइट right, तो सिंपल, अभी तक मैंने क्या किया, मेरा जो ट्रेडिंग अकाउंट था बचपन में जो पढ़े थे, वो ट्रेडिंग अकाउंट से मैंने यहां पे तीन चीजें समझ ली, पहली, दूसरी और तीसरी, ये तीन चीज मैंने समझ ली और यहां पे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन समझ लिया। तो इतनी चीजें पीएनएल की, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल की सभी के दिमाग में क्रिस्टल क्लैरिटी से गई। इतनी चीजें स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल की सभी के दिमाग में एकदम क्रिस्टल क्लैरिटी से गई। Yes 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 yes, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अगली चीज पे आइए। अब सर यहां पे देखिए, पहली तीन चीज की जब मैंने यहां पे बात की, मैंने जब यहां पे पहली तीन चीज की बात की, तो सर ये पहली तीन चीज में दिस दिस दिस, ये तीन चीजों में काई की बात हुई सर? केवल गुड्स की बात हुई। यहां पे देखिए गुड्स की बात हुई, हमने ट्रेडिंग अकाउंट में काई की बात की, अभी केवल गुड्स की बात की। यस सर, गुड्स की बात की। अब नेक्स्ट चीज देखिए, गुड्स बनाता कौन है? Who makes the goods? Who makes the goods? Who makes the goods? Sir employees. Goods कौन बनाता है? एम्प्लॉइज। तो गुड्स कौन बनाते हैं? एम्प्लॉइज। तो अगली चीज आई एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस, मतलब आया वेजेस, मतलब आया सैलरी। एम्प्लॉय को जो भी हम वेजेस सैलरी दे रहे हैं वो मेरी अगली चीज हो गई, जिसको हम किस नाम से बोलते हैं? एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस के नाम से बोलते हैं, वेजेस सैलरी। ये चीज सभी को क्लियर। गुड्स कौन बनाता है? एम्प्लॉय। अब एम्प्लॉय गुड्स बनाता काय पे? मशीन। और मशीन अगर अक्वायर करना है तो क्या लगता है सर? फाइनेंस। मशीन अक्वायर करना है तो क्या लगता है सर? फाइनेंस। फाइनेंस लिया तो क्या लगता है? Finance cost. तो अगली चीज मेरी आ गई फाइनेंस कॉस्ट। फाइनेंस कॉस्ट मतलब क्या हो गया? ये हो गया मेरा interest cost, interest on bank loan, interest on क्या चीज, डिबेंचर्स, ये सारी चीजें मेरी यहां पे आ गई। ठीक है, तो मैंने कैसे याद किया ये गुड्स कौन बनाता है? गुड्स बनाते इंप्लॉइज। इंप्लॉइज गुड्स काय पे बनाते? मशीन। तो मशीन के लिए लगता है फाइनेंस, फाइनेंस लिया तो लगता है फाइनेंस कॉस्ट। अब मशीन ले लिया, मशीन लिया तो अगली चीज अब मशीन पे क्या लगेगी सर? डेप्रीसिएशन। तो नेक्स्ट चीज आती है डेप्रीसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन, और उसके बाद आएंगे मेरे अदर एक्सपेंसेस। तो अब मुझे बताइए ये फॉर्मेट याद करने में कोई भी बड़ी बात है क्या? फॉर्मेट कितना आसान, अरे एकदम लोलो पंजो फॉर्मेट है, इसमें कुछ भी नहीं है। तो सभी लोग मेरे साथ यहां पे बोलेंगे, हम यहां पे गुड्स के बात की बात करेंगे। गुड्स कौन बनाता है? तो सर गुड्स बनाता है कौन? इंप्लॉय। तो employee benefit expense. Employee goods काय पे बनाता है? मशीन। तो मशीन के लिए लगता है फाइनेंस, फाइनेंस लिया तो फाइनेंस कॉस्ट, इंटरेस्ट वगैरह के खर्चे। यस, फाइनेंस अब आ गया, मशीन आ गई, मशीन आ गई तो क्या चीज लगेगा, डेप्रीसिएशन लगेगा, और डेप्रीसिएशन लग गया तो उसके बाद क्या चीज हो जाएगी, अदर एक्सपेंसेस मेरा आ जाएगा। तो यहां पे ये एक्सपेंसेस का सभी को पूरा का पूरा क्लियर हुआ, ये जितना भी एक्सपेंसेस है everybody clear with this, everybody clear, everybody clear. तो ये पूरे एक्सपेंसेस आ गए। यहां पे मेरे पास रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस आ गया। सर ये अदर इनकम क्या है? अदर इनकम वो इनकम है जो हम पीएनएल में दिखाते हैं। कौन सी इनकम जो हम पीएनएल में दिखाते हैं, जो हमारी इनडायरेक्ट इनकम होती है ना, वो मेरी अदर इनकम, ये इनडायरेक्ट इनकम, ठीक है, जो हम पीएनएल में दिखाते हैं। और ये दोनों का टोटल कर लिया तो मेरे पास आ गया ये टोटल इनकम, मतलब टोटल रेवेन्यू। तो अब देखो मेरे पास यहां पे टोटल रेवेन्यू आ गया, एकदम सिंपल। मेरे पास यहां पे क्या आ गया, टोटल एक्सपेंसेस आ गया, एकदम सिंपल। तो अब total revenue minus total expenses करूंगा तो मेरे पास प्रॉफिट आ जाएगा। यस सर, मेरे पास यहां पे प्रॉफिट आ जाएगा। तो ये चीज सभी के दिमाग में गई, सभी को, सभी को, सभी को यहां पे ये पूरा फंडा क्लियर हुआ, ये पूरा फंडा यहां पे हंड्रेड परसेंट क्रिस्टल क्लियर हुआ, हंड्रेड परसेंट क्लियर, ठीक है। यस, गुड्स, एम्प्लॉय, मशीन का फाइनेंस, फाइनेंस तो फाइनेंस कॉस्ट, उसके बाद मशीन आई तो डेप्रीसिएशन और अदर एक्सपेंसेस। यस, ओके सर, आप एएस भी करवाओगे? यस, एएस चल रहे हैं, बट किसी को ऐसा लग रहा हो कि एएस हमें और जल्दी पढ़ना है तो मेरा जो लास्ट अटेम्प्ट के accounting स्टैंडर्ड प्रीमियर लीग था, आप लोग वो भी पूरा देख सकते हो, वो भी पूरा देख सकते हो। That is totally applicable for this attempt also, ठीक है। ओके, यस यस यस, यहां तक सभी को क्लियर। तो अब ये फॉर्मेट के लॉजिक में किसी को भी दिक्कत कि ये फॉर्मेट का लॉजिक क्या है, अरे बेटा सिंपल ट्रेडिंग पीएनएल जो बचपन में पढ़े थे उसी से बनता है ये लॉजिक, ठीक है। तो एक बार मैं आपको वापस ये गुड्स की बात पूरी ये तीन पॉइंट रिवाइज करवा देता हूं हमारे ट्रेडिंग अकाउंट से, सभी लोग ध्यान देंगे। तो ये तीन पॉइंट हमारे क्या थे सर? सबसे पहले हमने ट्रेडिंग अकाउंट बनाए, ट्रेडिंग में opening stock, purchase, sales, closing stock, gross profit, ये चीज लिख दी है। ओपनिंग स्टॉक में चार चीजें, ओपनिंग स्टॉक तो सबका हो सकता है, raw material, WIP, finish good, stock in trade. Purchase मैं केवल या तो रॉ मटेरियल करूंगा या तो स्टॉक इन ट्रेड करूंगा। सेल या तो मैं फिनिश गुड सेल करूंगा या तो स्टॉक इन ट्रेड, और क्लोजिंग स्टॉक भी सभी का हो सकता है, ठीक है। तो अब सबसे पहले मैंने देखा कि यहां पे मैक्सिमम जगह पे क्या दिख रहा है, raw material, raw material, raw material. तो रॉ मटेरियल को मैंने उठा लिया, रॉ मटेरियल को उठाया तो मैंने देखा सर स्टार्टिंग में पांच सौ था, खरीदा हजार था, लास्ट में तीन सौ था, मतलब बारह सौ यूनिट्स कंज्यूम हुए। उसकी कॉस्ट कितनी, ये जो यूनिट्स कंज्यूम हुए उसकी कॉस्ट कितनी, तो उसको मैंने बोला cost of raw material consumed, और उसको यहां पे सबसे पहला पॉइंट बना दिया कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड। ये चीज क्लियर जिसमें रॉ मटेरियल की बात हो रही है। सर अब देखो अगली चीज मैंने क्या की, अब रॉ मटेरियल हो गया, उसके बाद मैं परचेज पे आया, तो परचेज में अब एक ही चीज बची थी, स्टॉक इन ट्रेड। मैंने बोला परचेज का रॉ मटेरियल तो ऑलरेडी हो गया ना लिख के, यस, तो अब एक चीज बची है स्टॉक इन ट्रेड, उसको लिख दो। तो अगली चीज मैंने लिख दी purchase of stock in trade. Sir अब देखो मेरा परचेज पूरा कंप्लीट हो गया, यहां से क्या कंप्लीट हो गया, यहां से रॉ मटेरियल हो गया, यहां से रॉ मटेरियल हो गया, डन। तो सर अब ये जो अगली चीज बची, ओपनिंग स्टॉक तीन चीज का और क्लोजिंग स्टॉक तीन चीज का।
ये क्या हो गया, मैंने इसका चेंज इन स्टॉक निकाला। अब चेंज इन स्टॉक निकालता हूं तो या तो उससे प्रॉफिट लॉस, प्रॉफिट होता है या लॉस होता है। अगर प्रॉफिट हुआ तो हम उसको क्या करेंगे, प्रॉफिट को यहां पे नेगेटिव में बता देंगे। Changes in inventory of W I P, finish good and stock in trade, profit हुआ तो नेगेटिव में, लॉस हुआ तो उसको एज इट इज यहां पे दिखा देंगे। ये चीज सभी को क्लियर? यस सर, अभी भी सेल हमारा बचा है। अब ये पूरा हो गया, ये पूरा हो गया, ये पूरा हो गया, सेल बचा है। तो सेल कहां पे आता है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस। तो ये मेरा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस का ऐसे आया, ये पूरा सेल से आया। सभी को क्लियर है, ये सभी को क्लियर है, हंड्रेड परसेंट क्लियर। किसी को इसमें कोई भी डाउट, किसी को इसमें कोई भी doubt? Yes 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 yes, सभी को क्लियर, ठीक है। चलिए, तो ये चीज हमारी यहाँ पे हो गई। बट सर आपकी प्रीवियस ईयर्स प्लेलिस्ट में कुछ हिडन है, बेटा टेंशन फिर भी मत लेना। मैं ना अभी जैसे इसके Mega Marathon ले रहा हूं ना, वैसा मैं accounting स्टैंडर्ड्स का भी Mega Marathon लूंगा, जिसमें सारे accounting स्टैंडर्ड्स मैं वापस करवाऊंगा ही। तो उसका कोई टेंशन लेना मत कि सर ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, वैसा नहीं होगा। होगा, सारी चीजें आपकी होगी, सारी चीजें, और अच्छे से क्लैरिटी से हो जाएगी, ठीक है। अब उसके बाद क्या चीज है सर, मेरे पास टोटल रेवेन्यू आ गया, टोटल एक्सपेंसेस आ गए मेरे पास, तो मेरे पास प्रॉफिट आ जाता है, और ये प्रॉफिट से फिर मैं अपना क्वेश्चन आगे सॉल्व कर लेता हूं। सर आपने प्रॉफिट के बाद भी बहुत सारी चीजें लिखी है, आपने एक्सेप्शनल आइटम्स लिखा है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स लिखा है, करंट टैक्स लिखा है, डिफर्ड टैक्स। बेसिकली ना बेटा ये Group 1 में उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये Group 2 के लिए इंपॉर्टेंट है। सर क्यों Group 2 के लिए? क्योंकि ये जो एक्सेप्शनल आइटम वाली चीज है ये आती है ए एस फाइव में, ये Group 2 में कवर्ड है। एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स आता है ए एस फाइव में, ये Group 2 में कवर्ड है। यहाँ पे करंट टैक्स और डिफर्ड टैक्स ए एस ट्वेंटी टू की बात है तो ये Group 2 में कवर्ड है। उसके बाद डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशंस ए एस ट्वेंटी फोर में आता है, ये Group 2 में कवर्ड है। उसके बाद क्या चीज है, अर्निंग पर शेयर लास्ट में निकालना है, ये ए एस ट्वेंटी में आता है, ये Group 2 में कवर्ड है। तो ये सारी चीजें बेटा Group 2 में कवर्ड है, इसलिए Group 1 में आपने केवल कहां तक फोकस करना है, प्रॉफिट निकालने तक फोकस करना है, प्रॉफिट निकालने तक फोकस करना है, ठीक है। बाकी सारी बातें Group 2 से रिलेटेड है, तो Group 1 में उतना फोकस करके उस पर मतलब नहीं है। आप Group 2 में आओगे आपको सारी चीजें समझा देंगे, और कोई Group 2 वाले स्टूडेंट्स होंगे जो यहाँ पे मेरे से पढ़े तो उन्होंने ये सारी चीजें ऑलरेडी मेरे साथ में पढ़ ली है। A S five, A S twenty two, A S twenty four and A S twenty, ये सारी चीजें यहाँ पे हो चुकी है, ठीक है। चलिए, तो अब ये तो हो गया हमारा पीएनएल का फॉर्मेट। यस सर, ये हो गया हमारा पीएनएल का फॉर्मेट। ये देखो यहाँ पे भी ट्रेडिंग में पूरा वही चीज था, ट्रेडिंग में पूरा वही चीज मैंने लिख के दिया था, जिससे यहाँ पे हम कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम कैसे निकालते हैं, हम changes in inventory of W I P finish good stock in trade कैसे निकालते हैं, वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीजें ये ट्रेडिंग के मदद से ही आती है, वो लिख के दी। चलो अब उसके बाद हम काय पे आते हैं सर, अगली चीज जो हम आएंगे वो है हमारा बैलेंस शीट। नेक्स्ट चीज अब हमारी क्या है, balance sheet. Sir balance sheet का फॉर्मेट तो फिर भी हमें आता है, बैलेंस शीट का फॉर्मेट तो हमें फिर भी आता है। बैलेंस शीट के फॉर्मेट में क्या चीज रहती है, तो बैलेंस शीट के फॉर्मेट में sir we start with equity and liability. अब सर ये जो बैलेंस शीट का फॉर्मेट होता है ना, उसमें भी सर बड़ी दिक्कत है हमें।
वो भी सर कैसा फॉर्मेट बना है सर, ये क्या नॉनसेंस है सर, ऐसा अच्छा थोड़ी लगता कुछ भी फॉर्मेट बना दो, नॉनसेंस। अरे बेटा बहुत सिंपल फॉर्मेट है, बचपन की टी फॉर्मेट बैलेंस शीट थी ना, बस उसी से तो ये फॉर्मेट निकला है, उसी से सेम टू सेम। अरे बेटा देखो टी फॉर्मेट बैलेंस शीट में आप क्या करते थे, ये टी फॉर्मेट बैलेंस शीट आपकी, ठीक है, हाँ, अरे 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 ऐसी लाइन थोड़ी थी, ऐसी सीधी लाइन, हाँ ठीक है। तो ये टी फॉर्मेट बैलेंस शीट में क्या था, यहाँ पे लाइबिलिटी, यहाँ पे असेट, हाँ सर लाइबिलिटी और असेट। लाइबिलिटी में सबसे पहले क्या था, कैपिटल था, कैपिटल, हाँ सर सबसे पहले यहाँ पे लाइबिलिटी में आता था हमारा कैपिटल। तो यहाँ पे भी देखो सबसे पहले क्या चीज आती है, यहाँ पे भी सबसे पहले आता है शेयर कैपिटल। फिर यहाँ पे क्या चीज आती थी सर, कैपिटल में नेट प्रॉफिट्स को ऐड करते थे, मतलब ये रिजर्व्स एंड सरप्लस नहीं हो गया क्या, हाँ तो यहाँ पे आ गया रिजर्व्स एंड सरप्लस। सर उसके बाद टी फॉर्मेट बैलेंस शीट में क्या था सर, एक बार हमने ये दोनों चीज लिख दिया ना, फिर वो लंबी लंबी लाइबिलिटीज हम बैंक लोन लिखते थे, हाँ बैंक लोन वगैरह जो बड़ी बड़ी लाइबिलिटीज है वो लिखते थे। तो यहाँ पे भी देखो नॉन करंट लाइबिलिटीज अगली चीज आ गई। फिर उसके बाद सर वो छोटी छोटी liabilities, trade payable, outstanding salary, current, current वाली लाइबिलिटीज लिखते थे। तो यहाँ पे देखो फिर करंट लाइबिलिटी आ गई। बेटा जिस फॉर्मेट में आप अपनी वो टी फॉर्मेट बैलेंस शीट बनाते थे, सेम फॉर्मेट में अभी आपकी ये बैलेंस शीट बनती है, बस उसमें हेडिंग्स ऐड हो गई है, हेडिंग्स ऐड हो गई और कुछ नहीं है। सब, सब चीजों में उन्होंने ना यहाँ पे हेडिंग्स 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 डाल के इसको और सिस्टमैटिक बना दिया और कुछ भी नहीं है। ये दोनों चीज को ये लोग क्या बोलते हैं, इन दोनों चीजों को ये लोग बोलते हैं शेयर होल्डर फंड्स। तो शेयर होल्डर फंड्स में एक आ गया कैपिटल, एक आ गया रिजर्व्स एंड सरप्लस, ठीक है, वैसी चीज है, खाली उन्होंने सिस्टमैटिक कर दी है। सर फिर असेट्स, असेट्स में बताओ, असेट्स में बेटा हम क्या लिखते थे, पहले वो लैंड एंड बिल्डिंग, फिर प्लांट एंड मशीनरी, फिर फर्नीचर एंड फिक्सचर, ऐसे पहले बड़े-बड़े लिखते थे। हाँ सर, तो ये क्या है मेरे बड़े-बड़े असेट्स ना, इसको यहाँ पे नॉन करंट असेट्स बोलना चाहिए। यस सर, असेट्स में non current assets, non current assets में भी इसको क्या बोलते हैं, इसका एक नाम आ गया है PPE, property plant and equipment, इसका एक नाम आ गया है पीपीई। सर ये एक बार लिखते थे ना, फिर हम यहां पे लिखते थे हमारा गुडविल। हाँ सर, पहले पूरे बड़े बड़े, तो गुडविल, फिर पेटेंटवा, फिर कॉपीराइट, हाँ गुडविल, पेटेंटवा, कॉपीराइट, ये सारी चीजें लिखते थे। लिखते थे कि नहीं? हाँ सर, ये सारी चीजें लिखते थे। तो कॉपीराइट, ये सब चीजें सर यहां पे क्या है, इंटेंजिबल। और ये भी क्या है, नॉन करंट है। ये क्या करंट असेट्स है क्या? नहीं। तो देखो नॉन करंट असेट्स में सबसे पहले प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट आया, दूसरा मेरा क्या आया, इंटेंजिबल असेट्स। कहां गया ये इंटेंजिबल असेट्स, ठीक है, यस, तो property plant equipment, intangible assets. उसके बाद सर क्या चीज लिखते थे, उसके बाद क्या चीज लिखते थे सर, फिर हमने इन्वेस्टमेंट किया तो वो इन्वेस्टमेंट्स वगैरह आते थे। हाँ सर, इन्वेस्टमेंट्स वगैरह आते थे। तो ये इन्वेस्टमेंट्स को यहां पे भी ये लोग लेते, ये भी मेरे नॉन करंट असेट्स में, ये देखो इन्वेस्टमेंट्स वगैरह आ गया, आ गया सर, आ गया, इन्वेस्टमेंट्स आ गया। और उसके बाद सर फिर वो छोटे छोटे चिल्लू पिल्लू डेटर, कैश, ये सारी चीजें, स्टॉक, हाँ सर ये सारे, तो ये मेरे आते हैं फिर करंट असेट्स में, ये मेरे आते हैं फिर करंट असेट्स में।
तो बेटा जिस फॉर्मेट में हम बचपन की बैलेंस शीट बनाते थे ना, उसी फॉर्मेट में अभी भी बैलेंस शीट बनाते हैं, खाली उसको सिस्टमैटिक नाम और हेडिंग्स के साथ बनाते हैं। ठीक है सर, अभी देखो आपने ना कुछ चीजें पढ़ाई और कुछ चीजें कन्वीनियंटली छोड़ दी। Property plant and equipment and intangible assets ये आपने पढ़ाया। What is capital work in progress, what is intangible asset under development, ये छोड़ दिया। हाँ सर, हम, हम वो बेट, सर वो ग्यारहवीं बारहवीं में ना ऐसी चीजें सर छोड़ते थे तो हम पूछते नहीं थे। अभी इंटर में है, पढ़ाओ ये क्या है। <clears throat> मैंने मना किया क्या कि नहीं पढ़ाएगा मैं, ऐसा बोला क्या मैंने? मैंने बोला क्या? नहीं। <clears throat> तो अब देखो कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, इसका मतलब क्या है बेटा? कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस मतलब मैं क्या कर रहा है अभी, एक बिल्डिंग बना रहा है। मैं क्या कर रहा है, एक बिल्डिंग बना रहा है, ठीक है। I am constructing a building. ये एकदम 25 माले की बिल्डिंग है, 25 माला, ठीक है, जिसमें से अभी तक अपन ना रिवर्स में बना रहा है। तो यहां ऊपर का 25, 24, 23, 22 माला तैयार हो गया है, बट उसके नीचे का माला अभी तक तैयार नहीं हुआ है। सर ऐसी कैसी बिल्डिंग, बिल्डिंग खड़ी कैसी होगी रे बाबा, तुम मजाक चालू है क्या सर जीवन में? ये क्या, व्हाट नॉनसेंस इज दिस? अरे बेटा बिल्डिंग कैसे बन रही है, अपन इंजीनियरिंग थोड़ी पढ़ रहे, मान लो ना बिल्डिंग बन रही, मैं ऊपर से नीचे बना रहा, मेरे को वैसी पसंद है, मेरे को उल्टा काम पसंद है, ठीक है, तो मैं ऊपर से नीचे बना रहा। सर कैसे? वो सस्पेंशन लगा दिया मैंने, यहां से एक ब्रिज खड़ा किया, एक खंबा खड़ा किया, यहां से खंबा खड़ा किया, दोनों में सस्पेंशन लगा दिया और वहां से उल्टी बिल्डिंग बना रहा। फिर पूरी बन जाएंगी ना तो जमीन में उसको गाड़ देगा मैं, तो अपने आप खड़ी रहेगी, फिर ऐसी बना रहा, ठीक है, हाँ ठीक है, ओके। तो यहां पे मैं उल्टी बिल्डिंग बना रहा, अब ये पूरी कंस्ट्रक्ट नहीं हुई है, तो इसको क्या मैं यहां पे प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट के नाम के अंडर डाल सकता हूं क्या? क्या ये बिल्डिंग को मैं यहां पे प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट बोल सकता हूं क्या? आंसर इज नो, क्योंकि अगर आपने accounting स्टैंडर्ड 10 पढ़ा है जिसमें प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट की बात हो रही है, accounting स्टैंडर्ड 10 में प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के लिए बोलते हैं क्या है, एक टैंजिबल आइटम है used in production of goods, supply of service, rental to others या एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस। तो ये जो बिल्डिंग जो अभी तक पूरी बना ही नहीं है, क्या ये प्रोडक्शन ऑफ गुड्स के लिए यूज होती है? नहीं। सप्लाई ऑफ सर्विस के लिए यूज होती है? नहीं। रेंटल टू अदर्स के लिए यूज होती है? नहीं। एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए यूज हो रही है? नहीं। अभी जो ए एस टेन में पीपी की डेफिनेशन है उसमें ये बैठती ही नहीं है। तो इसको जो बिल्डिंग अंडर कंस्ट्रक्शन है उसको मैं पीपी नहीं बोल सकता, इसलिए उसके लिए अलग से नाम आता है capital work in progress. Capital nature की चीज, कैपिटल एक्सपेंडिचर अंडर प्रोग्रेस। ये चीज सभी को क्लियर, ये चीज सभी को क्लियर, ठीक है। वैसे ही इनटैंजिबल असेट अंडर डेवलपमेंट में खुद से होके एक पटेंटवा बना रहा हूं। सर ये क्या होता है पटेंटवा? Can't you just speak simple English in a simple manner like a simple professor? बेटा 999 यूट्यूब पे कहीं भी जाओ, यहां पे अगर if you feel the cringe, पहली फुर्सत में श्याम, ठीक है। यहां ऐसी चलेगी क्लास, यहां पे क्लास ऐसी चलने वाली, ठीक है, ओके। तो यहां पे इनटैंजिबल असेट मैं खुद से बना रहा हूं, पटेंटवा, मैं पटेंटवा खुद से बना रहा हूं, दवाई का फॉर्मूला है वो। तो वो इनटैंजिबल असेट्स की डेफिनेशन को अभी तक सेटिस्फाई नहीं कर रहा है because it is under development, right. तो इसलिए उसको मैं अलग से दिखाता हूं और इनटैंजिबल असेट के नाम के साथ नहीं दिखाता हूं। ये चीज सभी को क्लियर, ये चीज सभी को क्लियर, हंड्रेड परसेंट क्लियर, ठीक है। तो यहां पे ये हमारे क्या हुए, ये हमारे कुछ हेडिंग्स हुए इंपॉर्टेंट वाले। नॉन करंट असेट्स में आता है पीपी, इनटैंजिबल असेट्स। इसके बाद जो पीपी अभी बन रहे हैं, जो पीपी अभी बन रहे हैं उसको कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस बोलते हैं। जो इनटैंजिबल असेट्स अभी बन रहे हैं उसको इंटैंजिबल असेट्स अंडर डेवलपमेंट बोलते हैं। इसके बाद वो नॉर्मल बैलेंस शीट में आई है, तो नॉर्मल बैलेंस शीट में अगली चीज आती है क्या, मेरे इन्वेस्टमेंट्स। तो यहां पे भी बोले investments, non current investments. DTA अभी छोड़ दो, आप ग्रुप वन वाले हो, समझेगा नहीं। Long term loans and advances, मैंने किसी को लोन्स दिए हैं, मैंने किसी को एडवांसेस दिए हैं लॉन्ग टर्म वाले, तो वो यहां पे आ जाएंगे। और ये छोड़ के कोई और अगर नॉन करंट असेट्स है तो वो लिखो। तो नॉन करंट असेट्स का पूरा आपको यहां पे समझ गया बाइफर्केशन क्या है। सर ये क्या पूरा रट लेंगे? बेटा कोई रटने की एसेट जरूरत नहीं है। दिमाग में पीपी रखना, ये रखना, उसके बाद नॉन करंट इन्वेस्टमेंट्स रखना, ये बेसिक जो हमारा वो बैलेंस शीट मैंने यहां पे बताया ना, इसी ऑर्डर में चीजों को याद रखना। ये, ये, ये इतनी चीजें याद हो गई तो बहुत है। और इसके बाद क्या आता है, करंट असेट्स। करंट असेट्स में क्या क्या चीजें वो आपको पता है, वो फिर क्वेश्चन देख के हम एक एक करके चीजें सॉल्व करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। यस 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 यस, ठीक है। अबे देव ऐसा मत लिख, ये काजू राव का स्टाइल है, वो लोग उसको खजुराव समझेंगे, और खजुराहो में ना बहुत अलग अलग चीजें, वो नॉर्मल वाली चीजों की बात नहीं होती है खजुराहो में। अबे यार कमेंट करने का पहले यार सोच लिया करो यार, कैसा कमेंट करते रे बाबा। हाँ ऐसा कमेंट करते क्या रे बाबा, ऐसा कौन कमेंट करता ये काजू राव का, वो खजुराहो बना देंगे उसका सब। चलो ठीक है, तो ये बैलेंस शीट का फॉर्मेट सभी को समझा। यहाँ पे बैलेंस शीट का फॉर्मेट क्या सभी को समझा? Everybody clear with the format of balance sheet? Everybody everybody everybody. किसी को इसमें कोई भी डाउट, किसी को इसमें कोई भी doubt, please do let me know. Happy Dussehra, happy Dussehra Param, happy Dussehra. Okay, balance sheet सभी को क्लियर। पीएनएल का फॉर्मेट सभी को क्लियर। पीएनएल गया सबके दिमाग में, हाँ ये वाला पीएनएल गया सबके दिमाग में। ओके, पीएनएल भी सभी को क्लियर। किसी को कोई भी डाउट इसमें, किसी को कोई भी doubt, no doubts, no doubts, no doubts, no doubts. तो देखो अभी हमने क्या पढ़ा, पीएनएल का पूरा फॉर्मेट लॉजिक के साथ पढ़ा, जो आपने पहले कभी नहीं पढ़ा। बैलेंस शीट का पूरा फॉर्मेट लॉजिक के साथ पढ़ा। लॉजिक क्या है, जो पुरानी बैलेंस शीट का फॉर्मेट था टी फॉर्मेट वाला, वही यहाँ पे भी बैलेंस शीट का फॉर्मेट है, ठीक है। यस ओके, ओके, चलो चलो चलो, तो ये चीज हमारी हुई। इसमें अब हम आगे बढ़ के इसके क्वेश्चंस वगैरह करेंगे। सर क्वेश्चंस वगैरह इसके करना जरूरी है? अरे बेटा इसके क्वेश्चंस बहुत ज्यादा जरूरी है, सोचना ही मत कि इसके क्वेश्चंस वगैरह नहीं किए तो चलेगा। इसके क्वेश्चंस बहुत ज्यादा अनिवार्य है, कोई भी इसके क्वेश्चंस बिना छोड़े एग्जाम में नहीं जाएगा। 20 मार्क्स का इस टॉपिक पे क्वेश्चन आया था, पीएनएल और बैलेंस शीट बनाओ, ठीक है। तो ये इसके क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सर काय में से करेंगे? icai की स्टडी मटेरियल में से। तो स्टडी मटेरियल सभी लोग खोल लेना, उसमें से अभी क्वेश्चंस करेंगे। सर स्टडी मटेरियल में से इनफ है? बेटा स्टडी मटेरियल का ही क्वेश्चन एक 20 मार्क के लिए एग्जाम में आया था, ठीक है। तो स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस में सबसे टफेस्ट क्वेश्चंस भी कवर्ड है, तो उसी में से हम करेंगे। ओके चलिए स्टार्ट किया जाए। स्टार्ट करें सभी लोग, तैयार है? तैयार है अगर सभी लोग तो स्टार्ट करते हैं। ओके एक सेकंड का समय दीजिएगा खाली मुझे, अभी नींद आ जाएगी। अच्छा, जो लोग अभी अभी आए हैं, थोड़ा लेट ज्वाइन किए, उनको ये बता दूं कि हमारा अभी financial statements of companies चल रहा है, लेक्चर नंबर 1, ठीक है। लेक्चर नंबर 1 5 और 6 तारीख आज और कल रहेगा, ढाई ढाई घंटे का, जिसमें पूरा financial statements of companies करेंगे, पीएनएल बैलेंस शीट, फिर मैनेजरियल रेम्यूनरेशन, फिर डिविडेंड की बातें। उसके बाद हम 7 और 8 तारीख को क्या चीज करने वाले, 7 और 8 तारीख को हम ब्रांच accounting करने वाले हैं। सेम 11 से 2.5 घंटा 7 तारीख को और 11 से 2.5 घंटा 8 तारीख को। तो ये हम अगले 4 दिन में, आज से लेके अगले 4 दिन तक 4 बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके कवर करने वाले हैं। तो सभी लोग, सभी लोग, सभी लोग यहाँ पे जुड़े रहिए, ये नोट डाउन करके रख लीजिए। और इसके बाद आपको बताऊं तो जो ग्रुप 1 वाले स्टूडेंट है बेटा, CA intermediate group 2 की बैच आ रही है कब से? फर्स्ट ऑफ दिसंबर से आ रही है मई 23 वालों के लिए, ठीक है। तो ये बैच भी कोई मिस नहीं करेगा, nobody will miss this batch. First of December से स्टार्ट होगी, जिसमें मैं एडवांस्ड accounting पढ़ाऊंगा और ये पूरी हमारी संकल्प टीम है जो आपको बाकी सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे पढ़ाने वाली है। The best team of Unacademy for the most quality education, right. Sankalp May 23, CA intermediate group 2 plus iconic subscription लेना है तेजस 10 कोड यूज करके। मेरी टीचिंग पसंद आती है तो मेरा कोड जरूर यूज कीजिए। मेरी टीचिंग पसंद आती है तो बोलने का टन टना टन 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 तारा तेजस 10 तारा रारा, टन टना टन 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 तारा तेजस सर सब समझ आ रहा, टन टना टन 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 तारा तेजस सर मजा आ रहा। ओके चलिए, तो ये प्रमोशन हो गया थोड़ा सा। अब आते हैं क्वेश्चंस पे, icai स्टडी मटेरियल पे आएंगे। icai स्टडी मटेरियल में कौन से वाले क्वेश्चन पे आएंगे वो भी मैं आपको बताता हूं। Just give me a moment, moment moment है। कौन सा क्वेश्चन आ question illustration number 6 page number 4.38 पे आइए। इलस्ट्रेशन नंबर 6 पे आइए सभी लोग। सर सारे चैप्टर का रिवीजन होगा, काफी सारों का तो हो जाएगा, इंपॉर्टेंट जितने उतने सारे हो जाएंगे, सबका मेरे को पता नहीं। ओके चलो चलो चलो, इलस्ट्रेशन नंबर 6 पे आएंगे, पेज 4.38 सभी लोग आ जाएंगे। इलस्ट्रेशन नंबर 6, हरिया केमिकल्स वाला क्वेश्चन है, हरिया। आ गए सभी लोग? Please charge promotion and selling expense to PNL. <laughs> Okay, cash flow statement भी हो जाएगा, टेंशन मत लो, कैश फ्लो स्टेटमेंट भी कराऊंगा। ये अभिनव, अबे ये अभिनव को उल्टा टंगाओ, इसका एक पैर एक पंखे से, दूसरा पैर दूसरे पंखे से टंगाओ और दोनों पंखे को ऐसा फिट करो कि दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में घूमे। अभी क्या बोला मैंने, परसों से ब्रांच अकाउंट है, अब भी 2 मिनट नहीं हुए वो बोले हुए, और ये बोलता सर ब्रांच अकाउंट कराओ। अरे मतलब ऐसा तुम हंसो मत, मैं सीरियसली नहीं बोल रहा, तुम इमेजिनेशन कर रहे हो कि सर जो बोल रहे हैं वैसा हुआ तो कैसा। इमे-, अरे यार no guys, come on, come on, come on, ऐसा नहीं रे बाबा, ऐसा नहीं है, ऐसा इतना मत हंसो। चलो ठीक है, आ जाओ इलस्ट्रेशन नंबर 6 पे आ जाओ। अभी ना 7 तारीख से मेरे लाला, मेरे भाई, मेरे छोटे से बच्चे, 7 तारीख से ब्रांच accounting है। 7 और 8, ढाई ढाई घंटे, 5 घंटे ब्रांच accounting कराऊंगा, तेरे लॉजिक्स क्लियर करा दूंगा, टेंशन मत लेना, बस आ जाना इसी चैनल पे इसी टाइम पे। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लो, ठीक है। बहुत सारी बातें मैंने बोल दी। वाह, Unacademy तो आज मेरे को नोबेल पीस प्राइज दे देगा कि सर आपने चैनल सब्सक्रिप्शन की बात कर ली, बच्चों को आपने चैनल सब्सक्रिप्शन प्रमोट कर दिया, मां कसम सर आज तो नोबेल पीस प्राइज मेरे ही नाम है। <laughs> बोले वीडियो लाइक करने बोल दिया और चैनल सब्सक्राइब करने बोल दिया, मां कसम आज तो तेजस सर को हमने अवार्ड देना ही पड़ेगा रे बाबा। ओके ओके, प्रकृति बोल रही 2 बार लाइक, बेटा इतना जीनियस दिमाग मत लगाइए, तीसरी बार एक और वापस कर दीजिए, क्योंकि दूसरी बार आपने किया ना तो आपने कांड कर दिया, तो कांड को सुधारने के लिए वापस तीसरी बार कीजिए। चलो आओ सभी लोग, डिपार्टमेंट भी करवा दो, अरे सब कर लेंगे, सब कर लेंगे। आओ इलस्ट्रेशन 6 पे। You are required to prepare balance sheet and statement of PNL. यार ये आज अलग ही घूम रहा है पेज, आगे पीछे ऊपर नीचे, क्या करूं इसका मैं। You are required to prepare balance sheet and statement of PNL from the following trial balance of Haria Chemicals Limited for the year ended 31st March 2011. तो हरिया केमिकल्स का आपने बनाना है बैलेंस शीट और PNL. यस, तो बैलेंस शीट और PNL हम यहाँ पे बनाएंगे। सिंगल फिंगर पैनिंग तो मैं फिर भी हटा ही देता हूं, ठीक है। राइटिंग पोस्चर भाई, ये क्या राइटिंग पोस्चर है इसके, नॉनसेंस। अभी तो ये पैनिंग कैसे होगा आगे पीछे, अब ये बढ़ेगा ही नहीं क्या, ऐसा थोड़ी होता है भाई।
This is nonsense. तो अब देखो इसके ट्रायल बैलेंस को पढ़ेंगे सभी लोग। ट्रायल बैलेंस में क्या-क्या चीजें दी है। अब ट्रायल बैलेंस में यहाँ पे इन्होंने इन्वेंट्री से लेके नीचे तक बहुत सारी चीजें दी है और यहाँ पे इक्विटी से लेके मशीनरी तक बहुत सारी चीजें दी है। यस, और इसके बाद फिर आगे आप देखेंगे तो आगे इससे और डबल चीजें इन्होंने नेक्स्ट पेज पर भी दी होगी। ठीक है, तो यहाँ पे भी इन्होंने कुछ-कुछ चीजें हमें दी हुई है। ठीक है, तो ये सारी चीजों से हमने ये हरिया का क्या चीज बनाना है, बैलेंस शीट और पीएनएल। अब बैलेंस शीट और पीएनएल में बनाऊं उसके पहले मुझे आप सबसे एक चीज जानना है, एक एक करके सभी लोग मुझे इसके लिए जवाब देते रहेंगे। सर क्या क्या जवाब देना है कि कौन सी चीज हम बैलेंस शीट और पीएनएल में कहां पे लिखते हैं। अब सर जो जो चीजें ट्रायल बैलेंस में दी है वो ट्रायल बैलेंस में लिखी हुई चीजों के कितने इफेक्ट आते हैं, तो सर ट्रायल बैलेंस में जितनी चीज है उसके केवल वन इफेक्ट ही आएगा। उसके कितने इफेक्ट्स आएंगे सर? ओनली वन इफेक्ट। ठीक है, वन से ज्यादा क्या इसका इफेक्ट आता है? नो सर, वन इफेक्ट ही आएगा। जो भी चीजें दी है ट्रायल बैलेंस में उसका वन इफेक्ट। तो मुझे बताइए ये इन्वेंट्री का कहां पे जाएगा? सर इन्वेंट्री मतलब स्टॉक। अब स्टॉक में सर ओपनिंग स्टॉक हो सकता है, क्लोजिंग स्टॉक हो सकता है। Closing stock sir generally balance sheet में नहीं देते, तो क्लोजिंग स्टॉक ये बैलेंस शीट, अ, ट्रायल बैलेंस के बाहर देते हैं। तो ट्रायल बैलेंस के बाहर देखो क्लोजिंग स्टॉक दिया है, तो ये क्या हो गया सर मेरे लिए? ये मेरे लिए हो गया ओपनिंग स्टॉक। अब सर ये ओपनिंग स्टॉक कौन सी चीज का है? क्योंकि सर अभी आपने वो ट्रेडिंग अकाउंट पढ़ाया, उससे हमें समझा कि अगर ये ओपनिंग स्टॉक रॉ मटेरियल का है, रॉ मटेरियल का ओपनिंग स्टॉक है तो ये जाएगा कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम में। But sir if this is opening stock of finish good, WIP and SIT, इनमें से किसी का ओपनिंग स्टॉक है तो ये जाता है हमारा कहां पे, वो चेंज इन इन्वेंट्री वाले पॉइंट में। तो सर हमें अभी ये नहीं पता कि ये काय का ओपनिंग स्टॉक है, रॉ मटेरियल का है या फिर ये वाली चीज का है। अगर रॉ मटेरियल का रहा तो यहां ले लेंगे, अगर ये वाली चीज का रहा तो वो चेंज इन इन्वेंट्री में ले लेंगे। जो भी है हमने यहां तक तो अभी इंटरप्रेट कर लिया, यहां तक तो अभी तक इंटरप्रेट कर लिया, ये चीज सभी को क्लियर। आगे क्वेश्चन पढ़ के समझ लेंगे कि इसके बाद ये काय का ओपनिंग स्टॉक है। नेक्स्ट फिर आता है सर फर्नीचर। तो फर्नीचर मेरा कहां पे जाएगा सर? फर्नीचर मेरा जाएगा पीपी। सर डिस्काउंट, तो डिस्काउंट चालीस हजार का है सर। अब ये डिस्काउंट अलाउड है या रिसीव्ड है? बेटा ट्रायल बैलेंस लिखा है उन्होंने ऊपर, हाँ, और ट्रायल बैलेंस में ये डेबिट साइड दिख रही है तो डेबिट में एक्सपेंसेस ही होंगे ऑब्वियसली, तो ये डिस्काउंट अलाउड है। तो ये कहां पे जाएगा सर? ये जाएगा मेरा अदर एक्सपेंसेस में, ठीक है सर, ये जाएगा अदर एक्सपेंसेस। फिर loan to directors, sir loan to directors मेरा कहां पे जाएगा मुझे बताइए? लोन टू डायरेक्टर्स सर ये हमने लोन दिया है, ये डेबिट बैलेंस है, हमने दिया है, दिया तो ये हमारे लिए असेट है। असेट में या तो नॉन करंट या तो करंट, इसको मैं नॉन करंट असेट्स में लूंगा। नॉन करंट असेट्स में कहां पे लूंगा? नॉन करंट असेट्स में लोन्स एंड एडवांसेस, हमने ये चीज पढ़े थे ना, नॉन करंट असेट्स में आते लोन्स एंड एडवांसेस जो हम देते हैं, तो वहां पे।
एडवर्टाइजमेंट सर ये कहां पे आएगी? सभी लोग कमेंट्स में मुझे बताएंगे, एक एक करके सभी लोग कमेंट्स में मुझे ये चीज बताते रहेंगे, ठीक है, कि कौन सी चीज कहां पे आ रही है। एडवर्टाइजमेंट सर मेरा अदर एक्सपेंसेस में आ जाएगा। बैड डेट्स कहां पे आएगा? बैड डेट्स भी मेरा अदर एक्सपेंसेस में आएगा। सर अदर एक्सपेंसेस क्या था? वो पीएनएल याद करो, पीएनएल में पहले तीन पॉइंट गुड्स के, फिर गुड्स बनाते ही इंप्लॉइज, इंप्लॉइज को लगती मशीन, मशीन के लिए फाइनेंस, तो फाइनेंस कॉस्ट, मशीन आ गया तो डेप्रीसिएशन, डेप्रीसिएशन के बाद अदर एक्सपेंस, ठीक है। कमीशन भी कहां पे आएगा? तो सर कमीशन भी मेरा आएगा अदर एक्सपेंस में। अब materials consumed, sir materials consume एक पड़ा हुआ पॉइंट लग रहा है, कौन सा पॉइंट था? Cost of material consume. Sir cost of material consume में हम रॉ मटेरियल की बात करते थे, काय की बात करते थे? Raw material, opening stock of raw material, purchase of raw material minus closing stock of raw material. तो ये मटेरियल कंज्यूम्ड, तो सर ये मेरा कहां पे जाएगा? Cost of material consumed. अब देखो रॉ मटेरियल की बात तो इन्होंने यहां पे कर ली, रॉ मटेरियल की बात मेरी यहां पे हो गई, हाँ सर रॉ मटेरियल की बात यहां पे हो गई। तो सर अब ये जो यहां पे इन्वेंट्री दिया था ये काय का था? क्या ये रॉ मटेरियल का था? नहीं सर, रॉ मटेरियल की बात अब नीचे हो चुकी है, तो यहां पे ये रॉ मटेरियल का नहीं है, तो ये क्या है? ये finish good W I P stock in trade का है, तो ये चेंजेस इन इन्वेंट्री वाले पॉइंट में जाएगा। इसको मैं लिख देता हूं C I I, changes in inventory, ये वाले पॉइंट में जाएगा, ठीक है, वेरी सिंपल सर। फिर प्लांट एंड मशीनरी, ये जाएगा मेरा पीपीई में। प्लांट एंड मशीनरी के बाद rental, sir rentals expense, expense जाता है अदर एक्सपेंसेस में। Current account, sir current account debit balance, sir current account कहां खुलता है? सर करंट अकाउंट बैंक में खुलता है। अब करंट अकाउंट अगर मेरा बैंक में खुल रहा है तो सर करंट अकाउंट का हम इफेक्ट का क्या देंगे? सर ये आएगा मेरा एक असेट, ये असेट कौन सा है? करंट, तो करंट असेट्स में ये जाएगा। करंट असेट्स में कहां पे? तो करंट असेट्स में इसको मैं लिखूंगा cash and cash equivalents heading के अंदर। करंट असेट्स में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स इस हेडिंग के अंदर, वेरी गुड। फिर वापस कैश आया तो सेम चीज, current account, sorry current assets cash and cash equivalents के under. Interest on bank loan, sir interest है खर्चा है सर, खर्चा, interest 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 interest, बताओ जल्दी बताओ, लिखो कहां पे आएगा ये इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कहां पे आएगा, इंटरेस्ट कहां पे आएगा? Finance cost, very good very good very good very good very good, finance cost. Other expenses में नहीं रे भैया, finance cost, finance cost, finance cost, finance लेने के लिए जो खर्चा लगा वो इंटरेस्ट होता है। फिर दिया है प्रिलिमिनरी, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस मेरा आता है अदर एक्सपेंसेस में। नेक्स्ट चीज फिक्सचर्स, सर फिक्सचर्स मेरा आएगा पप्पे, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, फिर आता है वगीज। वेजेस मेरा कहां पे आता है? वेजेस मेरा कहां पे आता है sir? Wages, employees, employ benefit expenses, employ benefit expenses. Next चीज कंज्यूमेबल्स। सर कंज्यूमेबल्स मतलब जो नॉर्मल चीजें हमें बिजनेस करने के लिए कुछ छोटी छोटी चीजें लगती है, ये भी आएगा अदर एक्सपेंसेस में। Freehold land sir PPE, land है तो PPE, tools and equipments PPE, tools and equipments के बाद गुडविल। गुडविल बताओ गुडविल कहां पे आएगा? गुडविल कहां पे आएगा? गुडविल कहां पे आएगा? गुडविल रहेगा मेरा intangible assets, goodwill will be intangible assets. Trade receivables कहां पे रहेगा मुझे बताइए? ट्रेड रिसीवेबल्स कहां पे रहेगा? ट्रेड रिसीवेबल्स मेरा आएगा करंट असेट, सॉरी हाँ करंट असेट्स में, बिल्कुल सही बात। फिर डीलर एड्स, मेरे बिजनेस के जो डीलर्स है उनको मैंने कुछ मदद की, डीलर एड्स, तो ये मेरा एक्सपेंस है, तो ये आएगा other expenses. Transit insurance other expenses, trade expenses other expenses. उसके बाद क्या है? Distribution freight sir other expenses and debenture interest. बताओ डिबेंचर इंटरेस्ट कहां पे आएगा? डिबेंचर इंटरेस्ट बताएंगे सभी लोग एक के बाद एक, जल्दी जल्दी। डिबेंचर इंटरेस्ट कहां पे आएगा? कहां पे आएगा? कहां पे आएगा? Finance cost, very good very good very good. अब बताओ इसमें क्या दिक्कत है, क्या कठिन है इस चैप्टर में? ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आएगा ना, बारह मार्क के लिए आपको आएगा, बारह मार्क के लिए आपको दिमाग में सारी चीजें बैठ गई है, कौन सी चीजें कहां पे आनी चाहिए, ठीक है। अब इक्विटी शेयर्स, तो सर इक्विटी शेयर मेरा कहां पे आएगा? सर बैलेंस शीट में शेयर कैपिटल, ठीक है। इलेवन परसेंट डिबेंचर्स, सर डिबेंचर्स मतलब ये लोन है, कौन सा वाला? नॉन करंट लाइबिलिटी। तो नॉन करंट लाइबिलिटी हेडिंग में एक आता है लॉन्ग टर्म बोरोइंग, जिसमें लिखेंगे इलेवन परसेंट डिबेंचर्स। फिर बैंक लोन, वापस नॉन करंट लाइबिलिटी में long term long term borrowings, ठीक है। Trade payables sir current liability, sales, अब सेल्स बताइए कहां पे आएगा? सर पीएनएल के शुरुआत का पहला शब्द revenue from operation, RFO, revenue from operation. Rent received, sir rent received क्या है? सर रिसीव्ड है तो rent received income. Sir rent received क्या मेरा बिजनेस फ्रॉम ऑपरेशन है? सर ऑपरेशन मेरा क्या था? मेरा केमिकल्स का बिजनेस है, तो ये मेरा ऑपरेशन है, तो रेंट रिसीव्ड मेरे लिए क्या है सर? ये क्या रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है? No, other income. Very good guys, very good very good very good. फिर उसके बाद ट्रांसफर फीस, ट्रांसफर फीस भी एक तरीके की इनकम है हमारी, अदर इनकम। फिर पीएनएल अकाउंट, पीएनएल अकाउंट का बैलेंस दिया है सर, पीएनएल अकाउंट का balance belongs to owner, share holder funds, उसमें रिजर्व्स एंड सरप्लस में जाएगा सर ये। और डेप्रिसिएशन प्रोविजन मशीनरी, तो डेप्रिसिएशन प्रोविजन दिया है मशीनरी पे सर। डेप्रिसिएशन प्रोविजन को ना हमेशा वो असेट में से लेस करके दिखाते हैं, तो ये पीपी में जब हम मशीनरी दिखाएंगे उसमें से इसको लेस करके दिखा देंगे।
उसमें बेटा ये डेप्रीसिएशन नहीं है, this is depreciation provision. Depreciation होता तो यहां पे डेबिट साइड पे होता, डेप्रीसिएशन प्रोविजन है इसलिए क्रेडिट साइड पे। ये चीज सभी को clear, is this clear with all of you, is this clear? तो अब इसको सॉल्व करें हम, इसको सॉल्व करें, इसको सॉल्व करें, इसको सॉल्व करें, ठीक है। स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए, ठीक है। अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही Aryan, this is accumulated depreciation. तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। Let's start, let's start, let's start, let's start, let's start. तो इलस्ट्रेशन नंबर 6 पे आएंगे, यहां पे एक पेज ऐड कर दूंगा मैं। अब सर इसको सॉल्व कैसे करना, सॉल्व कैसे करना वो भी कलाकारी है, वो सॉल्व करने की कलाकारी पहले समझ लो मेरे साथ, ठीक है। सॉल्व कैसे करना उसकी कलाकारी, सबसे पहले पूरी पीएनएल बना लो, पूरी बैलेंस शीट बना लो, पूरा फॉर्मेट तैयार कर दो, ठीक है। वो फॉर्मेट तैयार करने के बाद ही हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। क्यों सर? एक बार हमारा फॉर्मेट तैयार हो गया ना, अब वो फॉर्मेट में कौन सी चीज का सब्स्टिट्यूट करना है वो बहुत आसान हो जाता है। अनटिल एंड अनलेस आपके पास फॉर्मेट तैयार नहीं है, आपका दिमाग कंटिन्यूस चलते रहता है कि अब ये चीज को मैं फॉर्मेट में यहां पे लिखूं, इसका नोट वहां पे बनाऊं, फिर वो नोट से फाइनल फिगर यहां पे लिखूं, इतना हमने दिमाग चलाना नहीं है। तो पहले पूरा फॉर्मेट हम बना लेंगे, ठीक है। चलिए तो यहां पे मैं बना लेता हूं मेरा फॉर्मेट सबसे पहले पीएनएल का। ओके, मोटा इंक यूज करके ये पीएनएल का फॉर्मेट मैं यहां पे लाइनें वाइनें खींच लूंगा, ठीक है सर। ये पीएनएल का पर्टिकुलर्स हो गया, पर्टिकुलर्स के बाद ये नोट्स की लाइन हो गई, नोट्स के बाद फिर दो अमाउंट की लाइन, एक करंट ईयर और एक प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर, ठीक है सर। ये चीज हमारे पास आ गई, बिल्कुल ये चीज हमारे पास आ गई, अमेजिंग। चलो ये जैसा पीएनएल का बनाया वैसा ही मैं बनाऊंगा काय का, वैसा ही मैं बनाएगा बैलेंस शीट, ठीक है, राइट। तो अबे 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 ये क्या हो गया, अरे लाला, ये बैलेंस शीट का फॉर्मेट आ गया, ठीक है सर। वाओ सो फास्ट, कैसे सर, कैसे बेटा, विद प्रैक्टिस आपका भी हो जाएगा, ठीक है। ये खाली प्रैक्टिस से ही मेरी स्पीड बढ़ी है और कोई, कोई तरीका नहीं है स्पीड बढ़ाने का, with practice it will be possible, ठीक है सर, समझ गए हम, समझ गए। ओके चलिए, लाइंस खतरनाक खींचते बेटा, लाइन मेरा इतना प्रैक्टिस हो चुका है कि अब सारी की सारी लाइन अपनी एकदम स्ट्रेट बनती है। यस, पूरी की पूरी लाइनें अपनी एकदम स्ट्रेट बनती है, देखो प्रूफ आपके सामने। यस, तो लिखूंगा इलस्ट्रेशन नंबर 6, इलस्ट्रेशन 6। अब ये जो इलस्ट्रेशन 6 है इसको सॉल्व करेंगे। यहां पे स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल लिखेंगे, स्टेटमेंट ऑफ Profit and loss for the year ended. कौन से ईयर एंडेड में? Thirty first March twenty one, thirty one three twenty one, जिसमें क्या चीज आएगी? यहां पे आएगा पर्टिकुलर्स, यहां पे आएगा पर्टिकुलर्स, यहां पे आएगा नोट्स, ठीक है। नोट्स के बाद अमाउंट ये थर्टी वन थ्री ट्वेंटी वन का आएगा और यहाँ पे आएगा thirty one three twenty. Sir question में थर्टी वन थ्री ट्वेंटी का कुछ भी नहीं दिया है, हम ब्लैंक छोड़ देंगे, ठीक है। फिर स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल के बाद balance sheet. Balance sheet for the year ended नहीं होता है, बैलेंस शीट एज ऑन होता है। पर्टिकुलर डेट की बात हो रही है यहाँ पे थर्टी वन थ्री ट्वेंटी वन, यहाँ पे भी लिखेंगे पर्टिकुलर्स, फिर यहाँ पे आएगा नोट्स, नोट्स के बाद फिर यहाँ पे आएगा थर्टी वन थ्री ट्वेंटी वन और यहाँ पे आएगा थर्टी वन थ्री ट्वेंटी, ठीक है। ये चीज क्लियर सभी को? चलो सर यहां से आगे बढ़ेंगे। अब सर शेड्यूल पूरा तैयार करना है तो यहां पे आता है सर सबसे पहली बात रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस। सर ये भी पूरा लिख दे, अरे बेटा लिख दो ना, फटाफट लिख देने का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस, क्योंकि एक साथ पूरा लिखोगे ना तो काफी फास्ट भी लिख पाओगे, क्योंकि एक के बाद एक चीजें दिमाग में आती जाएगी। सॉल्व करते करते लिखे तो दिमाग में चीजें भी नहीं आएगी और समय भी ज्यादा लगेगा। यह आ जाएगा मेरा total income, this is total income. फिर उसके बाद आता है नेक्स्ट पॉइंट, एक्सपेंसेस की बात करता हूं तो एक्सपेंसेस में सर सबसे पहले वो रॉ मटेरियल वाली बात करते थे, यस सर, तो रॉ मटेरियल में सबसे पहले cost of material consumed, cost of material consumed के बाद सर क्या था, फिर हमने रॉ मटेरियल लिख लिया तो परचेज पे आया। परचेज में केवल एक ही चीज थी, purchase of SIT, stock in trade मतलब एसआईटी। उसके बाद सर परचेज हो गया। अब सर क्या बचा था, अब सर वो ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक, तो changes in inventory, changes in inventory of finish goods, WIP, SIT, stock in trade, ये चीज हो गई। यस सर ये चीज हो गई। और उसके बाद क्या है सर, ये तीन गुड्स के पॉइंट हो गए। गुड्स कौन बनाता है, एम्प्लॉइज। तो नेक्स्ट चीज मेरी आती है एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस, तो ये आ गया एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस। उसके बाद सर अगली चीज क्या है, एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस के बाद what is the next thing बताएंगे मुझे सर। एम्प्लॉइज बनाते हैं गुड्स मशीन पे, मशीन खरीदने के लिए फाइनेंस, तो फाइनेंस लिया तो finance cost. Next point finance cost, next point मेरा क्या है, फाइनेंस कॉस्ट। फाइनेंस कॉस्ट के बाद अगली चीज क्या है, what is next after finance cost. Sir अब मशीन ले लिया, फाइनेंस लिया तो मशीन लिया, मशीन लिया तो depreciation and amortisation, depreciation and amortisation.
और लास्ट में फिर इसके बाद क्या आएगा, नेक्स्ट पॉइंट अदर एक्सपेंसेस। तो मेरे पास क्या चीज आ जाएगी सर, मेरे पास आता है टोटल एक्सपेंसेस, मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा टोटल एक्सपेंसेस। ये चीज क्लियर? ठीक है सर, टोटल एक्सपेंसेस आ गया। तो सर अब टोटल इनकम आ गया, टोटल एक्सपेंसेस आ गया, तो मेरे पास प्रॉफिट आ जाएगा। यस सर, प्रॉफिट आ जाएगा, प्रॉफिट फॉर द ईयर। ये चीज हो गई। नेक्स्ट सर इसके बाद क्या है, इसके बाद नेक्स्ट चीज क्या है मेरी सर, बैलेंस शीट पे आइए। बैलेंस शीट में सर कहां से स्टार्ट करते हैं सर, इक्विटी एंड लाइबिलिटी। तो यहां से सर हम करेंगे start equity and liability. Sir वो लाइबिलिटी साइड टी फॉर्मेट की याद करेंगे तो शेयर होल्डर फंड्स में आएंगे। शेयर होल्डर फंड्स में क्या क्या था सर, एक तो उसका कैपिटल, तो पहला आता है शेयर कैपिटल, और दूसरा सर रिजर्व्स एंड सरप्लस भी इन्हीं को बिलोंग करता है, रिजर्व्स एंड सरप्लस। ठीक है, रिजर्व्स एंड सरप्लस आ गया यहाँ पे, यस। उसके बाद शेयर होल्डर फंड्स के बाद क्या है, नेक्स्ट चीज क्या है शेयर होल्डर फंड्स के बाद सर, अब non current liabilities. Non current liability के नीचे फिर मैं जगह छोड़ दूंगा चार पांच लाइन की, फिर मेरा आता है करंट लाइबिलिटी और उसके नीचे भी जगह छोड़ दूंगा। यह आ गया मेरा करंट लाइबिलिटी। और उसके बाद सर ये मेरा लाइबिलिटी साइड पूरा हो गया, तो अब हम आएंगे असेट्स पे। असेट्स पे आ गए तो असेट्स में क्या चीज सर, सबसे पहले non current assets. Non current assets में सर आपने बेसिक बाइफर्केशन कुछ कुछ बताए थे, हाँ क्या क्या चीजें बताई थी बताएंगे सर। सबसे पहले property plant equipment, property plant and equipment. Property plant and equipment के बाद अगली चीज क्या थी सर, फिर आपने बताए थे इनटैंजिबल असेट्स, तो नेक्स्ट हेडिंग आ जाएगा इंटेंजिबल असेट्स। वो नॉर्मल बैलेंस शीट याद करो, नॉर्मल बैलेंस शीट याद करो, नॉर्मल बैलेंस शीट, तो उसमें क्या चीज आएगा मेरा, इनटैंजिबल असेट्स के बाद मेरा आएगा इन्वेस्टमेंट्स, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट्स। जी सर ये चीज आ गई मेरी। अब नॉन करंट इन्वेस्टमेंट्स वगैरह हो गया, फिर फाइनली हम आते हैं हमारे करंट असेट्स पे, तो ये आ गया मेरा करंट असेट्स। करंट असेट्स के नीचे फिर वो जगह छोड़ दूंगा और उसके बाद फिर जैसा जरूरत पड़े वैसा मैं करूंगा। ठीक है, सभी को यहां तक क्लियर, सभी को यहां तक क्लियर। ये जितनी चीजें मैंने लिखी पूरा फॉर्मेट तैयार कर लिया। यस सर, पूरा फॉर्मेट आपका हो चुका है तैयार। अब यहां से आगे बढ़े, यहां से आगे बढ़े, यहां से आगे बढ़े।
किसी को यहाँ तक कोई भी डाउट, किसी को यहाँ तक कोई भी doubt, no doubts, no doubts, no doubts. उम्मीद करता हूँ यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं है, उम्मीद करता हूँ कोई भी डाउट नहीं है यहाँ तक। ओके चलिए, तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं, यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब क्या चीज है, अब सर यहाँ पे एक एक करके ना चीजों को हमने लिखना है हमारे पीएनएल और बैलेंस शीट में, ठीक है। अब पीएनएल और बैलेंस शीट में जब लिखने जाएँगे तो हमें यहाँ पे दिखेगा कि कुछ कुछ चीजें हम डायरेक्टली यहाँ पे सब्सटीट्यूट नहीं कर सकते। सर क्यों यहाँ पे डायरेक्टली सब्सटीट्यूट नहीं कर सकते? क्योंकि जैसे अब मैं यहाँ पे सिंपल सा एक एग्जांपल दूँ, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, इस चीज का पीपीई का एग्जांपल दूँ तो पीपीई से रिलेटेड चार पाँच चीजें दी है। तो जहाँ पे भी जो भी पॉइंट की मल्टीपल इंफॉर्मेशन है उसका हमने नोट्स बनाना पड़ेगा, और ये नोट्स टू accounts होते हैं, ये वर्किंग नोट्स नहीं है, this is a part of the main solution, तो इसको अच्छे से बनाना पड़ेगा। और सर क्या ये बनाना कंपलसरी है? 110% कंपलसरी, क्योंकि ये पूरा चैप्टर आपका प्रेजेंटेशन का है। पीएनएल और बैलेंस शीट बनाने में कोई बड़ी बात नहीं है। अभी आपको लॉजिक समझ रहे हैं ना चीजों के, तो आपको समझेगा यार एक दो क्वेश्चन हम कर लेंगे तो आपको लगेगा भाई क्या सिंपल सी चीज है, चिल्लर ची-, चिल्लर सी चीज है। तो यहाँ पे icai चाहता क्या है, आपका प्रेजेंटेशन देखना। तो आपको हर एक चीज का प्रेजेंटेशन एकदम जबरदस्त तरीके से यहाँ पे करना पड़ेगा, उसमें कोई भी कंजूसी नहीं होना। इसीलिए पहले मैंने ये भी बहुत अच्छे से आपको पूरा बनवा दिया, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करेंगे यहाँ पे इन्वेंट्री के साथ। तो सर ये इन्वेंट्री कौन सी चीज की हमने बोली थी, ये इन्वेंट्री किस चीज की थी? ये जो इन्वेंट्री था ये था हमारा opening stock, opening stock of finish good W I P stock in trade. इसका जो चेंज हुआ है तो सर इसका हमें बनाना पड़ेगा यहाँ पे एक नोट्स टू accounts. तो यहाँ पे मैं लिखूँगा note number one, note one. Note one कौन सी चीज का है बताइए मुझे। नोट वन में सभी लोग लिखिए, नाम क्या है नोट वन का? Changes in inventory, changes in finish goods W I P, changes in inventory of finish good W I P stock in trade. लिखो सभी लोग, changes in inventory of note one, changes in inventory of W I P finish good stock in trade. Ji sir ये लिख लिया। अब इसका नोट बना लो। सर नोट कैसे बनाते हैं? नोट कुछ इस प्रकार आपका आएगा। नोट्स में भी ना बेटा दो कॉलम आते हैं, एक करंट ईयर का, एक प्रीवियस ईयर का, ठीक है। यस, कोई भी इसको वर्किंग नोट नहीं बोलेगा वरना सर उल्टी दीवार पे पटक देंगे। बेटा उल्टी दीवार पे पटकने का नहीं सर, ये, ये सारे काम मैंने छोड़ दिया। मैं अब ना लाइफ में बहुत एक फन ओरिएंटेड पर्सन बन चुका हूँ और मेरा, अ, बिलीफ ऐसा है कि बच्चों को खाली मस्ती करवाओ तो एक पैर एक पंखे पे टांग दो, दूसरा दूसरे पे पंखे पे डाल दो और चिल करो। चिल करने के लिए पंखा चालू कर दो तो चिल हो जाएगा ना। बस एक पंखे को इस तरफ घुमाओ, एक पंखे को इस तरफ करो, चिल करो, चिल, ठीक है। तो अब यहाँ पे आते हैं पर्टिकुलर्स, तो I am a very fun oriented person. 31 3 21 and 31 3 20। और जीवन में कोई लोड ही नहीं है, कोई लोड नहीं लेने का जीवन में, ठीक है, ठीक है, कोई लोड ही नहीं लेने का। तो चेंजेस इन इन्वेंट्री की बात करते हैं, जिसमें सर मुझे ओपनिंग स्टॉक का इन्होंने डिटेल दिया, तो चलिए आ जाइए, अब हम लिखते हैं हमारा ओपनिंग स्टॉक। ठीक है, ओपनिंग स्टॉक में मुझे क्या दिया है सर? ओपनिंग स्टॉक में इन्होंने मुझे दिया है ये इन्वेंट्री 6,80,000 की, तो ये ओपनिंग इन्वेंट्री मेरी यहां पे आ जाएगी 6,80,000। सर प्रीवियस ईयर के फिगर्स तो है ही नहीं, हाँ ठीक है, प्रीवियस ईयर के फिगर्स कुछ है ही नहीं, तो क्या मैं उसका कुछ कर सकता हूं? मैं उसका कुछ भी नहीं कर सकता हूं। ये चीज सभी को clear, 100% clear with all of you, 100% clear. ठीक है, अब ओपनिंग स्टॉक के बाद अगली चीज पे आते हैं। नेक्स्ट चीज अब मुझे क्या दिया है, अब ये लोग देते हैं फर्नीचर। फर्नीचर 2 लाख, कहां पे आएगा सर? फर्नीचर पीपी, तो ये नोट नंबर 2 बनाएंगे। ठीक है, note number 2 property plant and equipment. चलो तो नोट नंबर 2 पे आते हैं। Note number 2 property plant and equipment. ऐसे ही इसी प्रकार से सभी लोग नोट बनाते रहेंगे। Okay, note, note number 2 property plant and equipment. Sir क्या ऐसा जरूरी नहीं है कि वो शेयर कैपिटल को नोट नंबर 1 फिर उस ऑर्डर में नोट्स के नंबर होने चाहिए? ये तो आप कोई भी नंबर में कोई भी, कोई भी ऑर्डर में कोई भी नोट नंबर कर रहे हो, कहीं कोई कंपलसरी नहीं है। आप कंपनीज के financial statements उठा लो, जो बैलेंस शीट में पहली चीज दिखती है उसका नोट नंबर 25 होता है, जो बैलेंस शीट में कहीं भांडुप में दिखती है कोने में उसका नोट नंबर 1 होता है। तो ऐसा कहीं भी नहीं है कि हमने नोट नंबर एकदम ऑर्डरली मैनर में करना चाहिए। ठीक है, तो नोट नंबर 2 में आएगा property plant and equipment. Property plant and equipment में क्या चीज है? फर्नीचर दिया है 2 लाख का, तो यहां पे लिखना फर्नीचर 2 लाख रुपए। ठीक है, यहां पे लिख दूंगा फर्नीचर मतलब पीपी का नेम, पर्टिकुलर्स लिखता हूं, यह आ जाएगा मेरा पर्टिकुलर्स। पर्टिकुलर्स के बाद क्या चीज आएगी? पर्टिकुलर्स के बाद यहां पे बैलेंस, यहां पे आएगा डेप्रीसिएशन, ये बैलेंस की जगह मैंने लिखना है ग्रॉस अमाउंट, ग्रॉस अमाउंट, फिर अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन, अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन, और ये आ जाएगा नेट अमाउंट। ठीक है, चलिए ये चीज हो गई, फर्नीचर लिख दिया। फर्नीचर के बाद अगली चीज अब क्या आती है मेरी? What is the next thing after furniture? It is discount. Sir discount मेरा अदर एक्सपेंसेस में था 40,000, इसका नेक्स्ट नोट बनेगा। चलो नोट नंबर 3। सर कितने नोट बनेंगे ऐसे? बेटा चैप्टर ही उसी चीज का है, तो नोट नंबर 3 अदर एक्सपेंसेस। आपको मार्क्स ही इसी चीज के मिल रहे हैं, तो इसमें कंजूसी करने का नहीं।
सर आलस आएगी ना मैं, हाँ ठीक है कर लो, आलस कर लो तुम, मार्क्स अपने पड़ोसी को दे देना। तो यहाँ पे है डिस्काउंट चालीस हजार, लिखेंगे सभी लोग डिस्काउंट चालीस हजार। ठीक है, डिस्काउंट चालीस हजार के बाद अगली चीज क्या है? Loans to directors. Sir loans to directors अस्सी हजार के है। यस सर, कहां पे था? नॉन करंट असेट्स में लोन्स एंड एडवांसेस। अब ये जो फिगर है इसको मैं डायरेक्टली यहां पे लिख सकता हूं क्योंकि लोन्स एंड एडवांसेस का मेरे को पता है एक ही फिगर इन्होंने दिया है। ठीक है, तो यहां पे मैं करंट असेट्स को एक लाइन नीचे ले जाऊंगा और यहां पे लिखूंगा, अरे भाई लिखना, अरे अदर नॉन करंट असेट्स जिसमें लोन्स मैंने दिया है, लोन्स टू डायरेक्टर्स अस्सी हजार, तो एट्टी थाउजेंड मेरा यहाँ पे आ गया। इसका कोई भी नोट नहीं है तो सामने मैंने डैश दे दिया। अगली चीज पे आओ, अगली चीज पे आओ। इसके बाद what is the next thing after this? Loans to directors के बाद एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट ट्वेंटी थाउजेंड, अदर एक्सपेंसेस, तो अदर एक्सपेंसेस का नोट बना था, वहां पे लिखो ट्वेंटी थाउजेंड एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट। उसके बाद अगली चीज क्या है? एडवर्टीजमेंट के बाद बैड डेट्स। बैड डेट्स कितना है? पैंतीस हजार, तो लिखो पैंतीस हजार बैड डेट्स अदर एक्सपेंसेस में, पैंतीस हजार for bad debts. Bad debts हो गया। बैड डेट्स के बाद अगली चीज कमीशन, तो कमीशन पे आ जाओ। कमीशन कितना था? वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, लिख लो कमीशन वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, कमीशन वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। कमीशन के बाद अगली चीज क्या है? What is the next thing? Material consume. Material consume मेरा कहां पे था? कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम तेईस लाख उन्नीस हजार। ठीक है, यस, तो यहां पे जो मटेरियल कंज्यूम्ड है तेईस लाख उन्नीस हजार रुपए का, वो कहां पे आ जाएगा sir? Cost of material consumed, yes, तो वहां पे तेईस लाख उन्नीस हजार मैं डायरेक्टली लिख लूंगा, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड तेईस लाख उन्नीस हजार। ठीक है सर, इसका डायरेक्ट फिगर दे दिया था तो नोट बनाने की जरूरत नहीं। अब उसके बाद नेक्स्ट चीज मुझे क्या देते हैं सर? प्लांट एंड मशीनरी कहां पे जाएगा? पीपी एट लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो लिखो पीपी का नोट बनाया था, उसमें gross amount eight lakh sixty thousand plant and machinery.
Plant and machinery के बाद अगली चीज क्या है सर? रेंटल दिया है, रेंटल, ठीक है, तो रेंटल में आ जाइए। अब रेंटल की जब हम बात करते हैं तो रेंटल पच्चीस हजार अदर एक्सपेंसेस में आएगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रेंटल्स, ठीक है। नेक्स्ट चीज फिर मुझे क्या दिया है रेंटल्स के बाद, फिर बोलते हैं करंट अकाउंट। तो sir current account forty five thousand. Sir हर नोट पर पर्टिकुलर एंड अमाउंट लिखना है क्या प्रेजेंटेशन के लिए? एग्जाम में टाइम हो तो लिखने का, नहीं हो तो नहीं लिखने का, ठीक है। कोई आइटम का, कोई हेडिंग का एक ही आइटम हो तो नोट्स की जरूरत नहीं, तब नोट्स अवॉइड कर सकते हो, ठीक है, ओके। फिर करंट अकाउंट फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो सर ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स में जाएगा, तो ये आ जाएगा मेरा note number four, cash and cash equivalents. आ जाओ कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स में। यहाँ पे क्या था, करंट अकाउंट फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। नेक्स्ट चीज क्या थी करंट अकाउंट के बाद, कैश, तो कैश दिया था एट थाउजेंड, तो आप कैश लिख लेंगे वहीं पे एट थाउजेंड। सिंपल सी चीज है सर, बहुत सिंपल सी चीज है। एट थाउजेंड का ये भी आ गया मेरे पास। नेक्स्ट इसके बाद क्या चीज बोलते हैं, अब इसके बाद ये लोग बोलते हैं interest on bank loan, finance cost एक लाख सोलह हजार। सर इसका नया नोट बनाना पड़ेगा, यस इसका नया नोट बनाएंगे। तो यहाँ पे पेज ऐड किया, नोट नंबर फाइव, फाइनेंस कॉस्ट। चलो तो यहाँ पे क्या चीज था, इंटरेस्ट ऑन बैंक लोन एक लाख सोलह हजार, लिख लो interest on bank loan, interest on bank loan एक लाख सोलह हजार, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन बैंक लोन हो गया एक लाख सोलह हजार। अगली चीज इसके बाद क्या है, what is the next thing, preliminary expenses दस हजार, तो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस को हम यहां पे लिख देंगे अदर एक्सपेंसेस में, ये दस हजार के प्रिलिमिनरी आ गए।
ये भी चीज हो गई। इसके बाद अगली चीज क्या है मित्रों, नेक्स्ट चीज मेरी अब क्या है, फिक्सचर्स। फिक्सचर्स है 3 लाख, तो 3 लाख के फिक्सचर्स सर क्या है, पीपी, तो फिक्सचर्स यहां पे आ जाएंगे 3 लाख, ग्रॉस अमाउंट 3 लाख, फिक्सचुरे। फिक्सचर्स के बाद अगली चीज क्या है, वगीज। वगीज क्या था सर, एम्प्लॉय बेनिफिट 9 लाख का एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस में जाएगा। तो सर एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस में मेरे ख्याल से एक ही चीज दी है वगीज, तो वहां पे हम लिख देंगे वगीज 9 लाख रुपए। कहां गया रे, ये रहा एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस जिसमें था वगीज 9 लाख। 1 2 3 4 5 हो गया सर, वगीज हो गए। वगीज के बाद फिर क्या चीज दी है इन्होंने हमें, वगीज के बाद फिर ये लोग देते हैं कंज्यूमेबल्स 84,000, अदर एक्सपेंसेस में जाएगा, तो अदर एक्सपेंसेस में लिखिए सभी लोग मेरे साथ, बोलो मेरे संग, जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। नन्ना मुन्ना राही हूं, देश का सिपाही हूं, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद। टणन टणन टणन, नन्ना मुन्ना राही हूं, देश का सिपाही हूं, कंज्यूमेबल्स 84,000। कंज्यूमेबल्स जाने दो ना। Free hold property fifteen lakh forty six thousand PPE पांच न, न। Tools and equipments two lakh forty five thousand. अबे जान लेगा क्या, जगह ही नहीं बच रही अब। उसके बाद, उसके बाद अगली चीज गुडविल इनटैंजिबल 2,65,000, इसका बनाना पड़ेगा हमें नोट्स टू accounts to goodwill. क्या इनटैंजिबल और भी कोई है क्या? इनटैंजिबल तो एक ही है ना, इनटैंजिबल में लिख दो गुडविल 2,65,000। आओ नीचे आओ, नीचे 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 नीचे, बीट बॉक्सिंग, बीट बॉक्स, बीट बॉक्स। चलो आओ। उसके बाद मित्रों trade receivable, trade receivable current asset में आएगा, तो करंट असेट में ट्रेड रिसीवेबल का एक ही फिगर है 440, वहां पे लिख दो करंट असेट ट्रेड रिसीवेबल 440।
अगर ट्रेड रिसीवेबल्स में भी दिया होता कि डेटर्स अलग बिल्स रिसीवेबल अलग, तो इसका भी हमें नोट बनाना पड़ता है। एक ही फिगर दिया, डायरेक्टली लिख दिया। ओके सर, बीट बॉक्सिंग, हाँ बहुत बढ़िया सर, मजा आ गया। अगली चीज डीलर एड इक्कीस हजार लिखो। डीलर एड, हमने डीलरों को मदद की, इक्कीस हजार के एक्सपेंसेस हुए हमें। डीलर एड इक्कीस हजार, D E A L E R ना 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 ट्रांजिट इंश्योरेंस रे बाबा, इंश्योरेंस का खर्चा किया तीस हजार, ओदेर एक्सपेंसेस। ओके सर, अगली चीज इसके बाद क्या, ट्रेड एक्सपेंसेस सैंतीस हजार, तो चलो लिखो ट्रेड एक्सपेंसेस सैंतीस हजार। अब देखो मेरे पास नहीं, यहां पे जगह नहीं है, तो इसलिए मैं यहां पे बाजू में लिख रहा हूं सारा, ठीक है, आपके पास जगह बननी चाहिए। ट्रेड एक्सपेंसेस सर हमारे पास नहीं है तो चिट्ठी लगाओ और चिट्ठी में लिखो वहां पे सैंतीस हजार। देखो आई है, आई है चिट्ठी आई है, वाओ, देखो आई है, आई है चिट्ठी आई, वाओ वाओ। डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेट चौपन हजार लिखो, डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेट, फिर खर्चा, नॉनसेंस। अबे कहां लिखू, कहां गया चौपन हजार। डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेट के बाद फिर अगली चीज क्या दी थी इन्होंने, हमको कैसी पता, तो जाके देखो। डिबेंचर इंटरेस्ट, बेला चाओ बेला चाओ बेला चाओ चाओ चाओ, लिखो पचपन हजार, डिबेंचर इंटरेस्ट पचपन हजार। फाइनेंस कॉस्ट ये रहा। अगली चीज अब क्या बोले, क्लोजिंग इन्वेंट्री। अब देखो वो क्रेडिट साइड मेरा बचा है, बट ठीक है, यहां पे क्लोजिंग इन्वेंट्री दिया है तो वो भी लिख लेता हूं, इसको भी खत्म कर देते। क्लोजिंग इन्वेंट्री आठ लाख तेईस हजार। सर अब ये क्लोजिंग इन्वेंट्री काय की रहेगी हमें बता दो, ये क्लोजिंग इन्वेंट्री काय की रहेगी बताओ सर। अब इन्वेंट्री रॉ मटेरियल Finish good W I P S I T, sir W I P S I T finish good एक हो गया, ये एक हो गया और रॉ मटेरियल दूसरा हो गया। सर तो ये इन दोनों में से किसी एक की रहेगी, तो दोनों में से अगर किसी की भी रही तो दोनों का ट्रीटमेंट अलग-अलग है। रॉ मटेरियल रही तो कॉस्ट ऑफ मटेरियल में जाता है, बट सर मटेरियल कंज्यूम्ड वाला पॉइंट तो अलग से दिया था, मतलब वहां पे मटेरियल कंज्यूम में रॉ मटेरियल का क्लोजिंग इन्वेंट्री का भी आ गया होगा। तो ये काय का है, ये जो इन्वेंट्री है या है stock in trade finish good W I P वाला पॉइंट, ये वो वाला पॉइंट है, ठीक है, यस सर। तो 8,23,000 कहां पे जाएगा सर? चेंजेस इन इन्वेंट्री वाले पॉइंट में जाएगा। कहां पे जाएगा? चेंजेस इन इन्वेंट्री वाले पॉइंट में जाएगा। तो चलो इसको मैं लिखूंगा 8,23,000 चेंजेस इन इन्वेंट्री। मेरा नोट नंबर 1 था वो जहां तक, तो नोट नंबर 1 पे आऊंगा, 8,23,000 ये मेरा क्लोजिंग स्टॉक है, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है सर, ये क्लोजिंग स्टॉक आ गया। अब सर इसके बाद बताइए, ये क्लोजिंग स्टॉक क्या ट्रायल बैलेंस में दिया था? नहीं, ये ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया था। सर कोई चीज अगर ट्रायल बैलेंस के बाहर दी हो तो सर हमने क्या चीज करना है? अगर कोई चीज मुझे ट्रायल बैलेंस के बाहर दी गई हो तो सर मैं क्या करूंगा? उसके डबल इफेक्ट करूंगा। तो सर एक इफेक्ट तो उसका यहां पे आएगा, यस सर यहां पे आएगा चेंजेस इन इन्वेंट्री, और सेकंड इफेक्ट उसका कहां जाएगा सर? क्लोजिंग स्टॉक का इफेक्ट हमारे करंट असेट्स में जाता है, तो 8,23,000 को करंट असेट्स में भी डाल दो, करंट असेट्स में आएगा क्लोजिंग स्टॉक 8,23,000। वो याद रखना कि आपका वो ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया है तो उसका डबल इफेक्ट आप लेंगे। ये चीज सभी को क्लियर हो गया? Hey everybody clear with this? ला ला, ओके चलो अब यहां तक हो गई। अब हमारी ना क्रेडिट साइड की चीजें बची है, तो क्रेडिट साइड की चीजों को कर लेते हैं। सर हमारी क्लास को 1.5 घंटा हो गया, मां कसम समझा ही नहीं, अभी तो ऐसा लगा कि 5 से 10 मिनट हुए क्लास चालू किए। ओ भाई साहब, ओके चलो नेक्स्ट चीज। अब आते हैं इक्विटी शेयर्स पे। इक्विटी शेयर मतलब क्या sir? Share capital. Share capital में दिया है शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच, 25 लाख, तो इसको लिखेंगे। इसका नोट बनाना पड़ेगा क्योंकि इसका ना शेयर्स का हम पूरा डिटेल में प्रेजेंटेशन करते हैं। तो चलो अब इसका नोट यहां पे बनाएंगे, note number 6, note 6 share capital. Share capital के नोट में क्या-क्या चीजें लिखते हैं देखिए, देखो मगर प्यार से, देखो मगर प्यार से, देखो मगर प्यार से। अब यहां पे आता है शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल के नोट में ध्यान देंगे सभी लोग क्या-क्या चीजें आती है। ऑथोराइज्ड, सबसे पहला आता है ऑथोराइज्ड शेयर कैपिटल। ऑथोराइज्ड लिखा, आ, उसमें क्या है? Equity share capital.
इक्विटी शेयर कैपिटल लिखा, उसमें क्या लिखेंगे? Shares of rupees ten each, shares of rupees ten each. तो ये कितना ऑथोराइज्ड है? पच्चीस पेटी, एक दो तीन चार पांच। और इसके नीचे दो लाइना खींच लेने का, डटैन डटैन। दूसरी लाइना कहां गई? दो खींचेंगे ना। हाँ, अब ऑथोराइज्ड के बाद मैं लिखूंगा issued, subscribe, paid up. Issued, subscribe, paid up में कितना आएगा मेरे को बताओ। इक्विटी शेयर कैपिटल, वापस वही shares. What a singer, what a player you are. ये पच्चीस पेटी यहां पे लिख दिया, ठीक है। चलो यहां से आगे बढ़ेंगे। अब ये शेयर कैपिटल मैंने पूरा लिख दिया। शेयर कैपिटल के बाद अगली चीज फिर आता है eleven percent debentures. Sir eleven percent debentures liability, liability non current liabilities, उसमें लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स। तो चलो इसका भी नोट बनाएंगे, पांच लाख रुपए लिखेंगे इलेवन परसेंट डिबेंचर्स के नाम से। Next note, note number seven, long term borrowings, non current liabilities में आता है long term borrowings. Long term borrowings में क्या चीज होगी मित्रों? क्लास पसंद आए तो यूज करने का कोड तेजस टेन, फर्स्ट दिसंबर से टीम संकल्प की Group 2 की बैच है मई ट्वेंटी थ्री के लिए। डिचिक डिचिक, ओके यस, हाँ हो गया प्रमोशन। चलो तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में आएगा इलेवन परसेंट डिबेंचर्स। सर ऐसा ही प्रमोशन क्यों नहीं करते सभी लोग? सात सेकंड में सर सब पूरा प्रमोशन ही खत्म हो गया। मां कसम sir, so impressive. Okay yes, यहां पे हो गया, पांच लाख मैंने लिख दिया इलेवन परसेंट डिबेंचर्स। उसके बाद क्या चीज है? उसके बाद क्या है? Bank loan, again long term borrowing six lakh forty five thousand. तो ये आएंगे यहां पे सिक्स लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड में, six lakh forty five thousand bank loan. Bank loan के बाद फिर क्या चीज है? Trade payables. Sir trade payables कहां पे आएगा? सर करंट लाइबिलिटीज। तो करंट लाइबिलिटीज में डायरेक्टली लिख देंगे ट्रेड पेबल्स टू लाख एटी वन थाउजेंड के। Current liabilities trade payables two lakh eighty one thousand. उसके बाद अगली चीज क्या है? अगली चीज क्या है करंट लाइबिलिटीज के बाद, सॉरी ट्रेड पेबल्स के बाद sales, revenue from operation forty two lakh sixty eight thousand. तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में आएगा forty two lakh sixty eight thousand जो मेरा पीएनएल में जाएगा।
ठीक है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का कोई नोट की जरूरत नहीं। उसके बाद आता है sir rent received, rent received other income थी, यस सर 46,000, उसका नोट बनाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे ज्यादा है, मोर देन वन है। ठीक है, यस, तो यहाँ पे क्या चीज है, rent received 46,000 other income, other income का नोट बनाएँगे, note number 8, other income, other income में रेंट रिसीव्ड कितना, 46,000, ठीक है, डन। अब उसके बाद क्या चीज़ है, नेक्स्ट चीज़, अब रेंट रिसीव्ड के बाद ट्रांसफर फीस 10,000, तो ट्रांसफर फीस लिखो यहाँ पे, ये भी अदर इनकम, ट्रांसफर फीस मेरा 10,000 आया। ट्रांसफर फीस के बाद अब क्या चीज़ है, पीएनएल अकाउंट, ये रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात हो गई, यस, तो रिजर्व्स एंड सरप्लस का नोट बनाना पड़ेगा, यस 1,39,000, तो बनाओ reserves and surplus. Sir reserves and surplus का क्यों बनाना है, एक ही चीज दिख रही, नहीं बेटा एक और चीज आएगी उसमें, profit for the current year जाके पीएनएल बनाया ना, तो पीएनएल से प्रॉफिट फॉर द ईयर आएगा, वो उसमें रिजर्व्स एंड सरप्लस में जाके ऐड करना पड़ेगा, तो एक ही चीज नहीं है, एक से ज्यादा है, एक से ज्यादा है हमारी। तो रिजर्व्स एंड सरप्लस है नोट नंबर 8। वो शराबी क्या शराबी, पीएनएल अकाउंट का बैलेंस है, जिसके दिल में गम न हो, न, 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 ये भी चीज हो गई। उसके बाद आखिरी चीज depreciation provision on machinery 1,46,000 accumulated depreciation. ठीक है, तो अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी मुझे दिया है 1,46,000, तो इसको मैं यहां पे लिखेगा। सर इसको डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन में पीएनएल में लिखेंगे, नहीं बेटा, ट्रायल बैलेंस में इसको क्रेडिट साइड दिया है, this is accumulated depreciation. Sir तो सेकंड इफेक्ट वहां दे दो बेटा, ट्रायल बैलेंस में दी हुई चीज का एक ही इफेक्ट होता है, और अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन मतलब पूरे सालों का मिला के प्लांट एंड मशीनरी का इतना डेप्रिसिएशन है, उसको इस साल का पूरा खर्चा मत मान लो, ये पूरे 1 2 3 4 5 जब से मशीनरी है तब से पूरा डेप्रिसिएशन इसमें अक्यूमुलेट किया गया है। This is not current year depreciation, ये चीज याद रखना सभी लोग। Yes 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 sir, increment हुआ या 150 ही है वगीज, बेटा वगीज उतना ही है, गरीबी बढ़ गई है क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये चीज हो गई। और इसके बाद क्या है, सारी चीजें मैंने लिख ली, डन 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 डन। तो अब क्या करना है, अब मैंने अपने नोट्स टू accounts को एकदम फास्ट फास्ट कंप्लीट करना है। अब यहां पे सबसे पहले नोट पे आते हैं, सबका यहां तक लिख के सारी चीजें हो गई, everybody complete up until year, everything completed, everything completed. बताएंगे मुझे सभी लोग, क्या सारी चीजें यहां तक कंप्लीट हो चुकी है? हाँ हाँ हाँ, एवरीबडी यस, क्विकली यस बोलो, yes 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 yes, okay. चले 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 चले, ओके। तो अब क्या है, अब नोट नंबर 1 पे आते, changes in inventory of WIP, finish good and stock in trade. तो सर इसमें चेंज निकालना है कि इन्वेंट्री में चेंज कितना आया, तो इसको ऐड मत करना। Closing stock minus opening stock, ये हमारा ट्रेडिंग था ना, ट्रेडिंग, ये ट्रेडिंग में क्लोजिंग स्टॉक है, ये ओपनिंग स्टॉक है, दोनों का डिफरेंस निकालना है, एड अप मत कर देना यहां पे। तो डिफरेंस कितना आया सर, eight lakh twenty three thousand minus six lakh eighty thousand, ये कितना होता है one lakh forty three thousand, that much is the change, ठीक है। तो हमारा चेंज आया वन लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड का। सर अब ये चेंज को हमने वहां पे हमारे पीएनएल में कैसे प्रेजेंट करना चाहिए मुझे ये बताइए। सर जो चेंज आया है, क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा है, क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा है तो सर इससे प्रॉफिट बड़ा होगा, प्रॉफिट बड़ा है तो सर हम क्या करेंगे, चेंजेस इन इन्वेंट्री वाला पॉइंट यहां पे हम ब्रैकेट्स में दिखाएंगे, वन लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड को हम यहां पे दिखाएंगे ब्रैकेट्स में। ये चीज क्लियर हुआ, ये चीज यहां पे क्लियर हुआ, इसको ब्रैकेट्स में दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये नोट नंबर 1 हो गया। नोट नंबर 2 पे आइए, property plant and equipment. Sir यहां पे ना अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन एक ही दिया था, तो बाकी सब में अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन नहीं है। तो अब इसके नेट अमाउंट निकाल लो, यहां पे आया 2 लाख, यहां पे eight lakh sixty thousand minus one lakh forty six thousand, तो ये हो गया सेवन लाख फोर्टीन थाउजेंड, ये हो गया सात लाख चौदह हजार, ये कितना हो गया, ये हो गया मेरा 3 लाख, ये मेरा कितना हो गया फिफ्टीन लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड, और उसके बाद कितना है टू लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड, और उसके बाद कितना है, उसके बाद यहाँ पे 2 लाख और 7 लाख नौ लाख चौदह, बारह लाख चौदह, फिर आएगा बारह लाख चौदह हजार plus fifteen lakh forty six thousand plus two lakh forty five thousand, ये हो जाएगा थर्टी लाख फाइव थाउजेंड। तो ये पीपी का मेरा फाइनल फिगर आ गया। यस सर, पीपी का आपका फाइनल फिगर आ गया थर्टी लाख फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो thirty lakh five thousand PPE मैं कहाँ पे लिख दूंगा, बैलेंस शीट में आइए, ये यहाँ पे आ गया thirty lakh five thousand, thirty lakh five thousand note number two, ठीक है। वो पी एन एल में लिख देना changes in inventory note number one, ठीक है, यस। उसके बाद क्या चीज़ है, उसके बाद क्या चीज़ है, उसके बाद फिर आया अदर एक्सपेंसेस, करो टोटल। अदर एक्सपेंसेस का टोटल करते forty thousand plus twenty thousand plus thirty five thousand plus one lakh twenty thousand plus twenty five thousand plus ten thousand plus ये कितना था eighty four thousand, eighty four thousand plus twenty one thousand plus thirty thousand plus फिर आता है थर्टी सेवन थाउजेंड, यस, और प्लस आ गया फिफ्टी फोर थाउजेंड, तो ये हो गया फोर लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड। ये मेरा आता है four lakh seventy six thousand other expenses. Note number three का आंसर डाल दो पी एन एल में। Other expenses four lakh seventy six one two three, note number three, done sir. उसके बाद नेक्स्ट चीज अब मेरी क्या रहेगी सर, नोट थ्री हो गया, नोट फोर पे आइए। ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स का टोटल ये आ गया fifty three thousand, yes sir ये फिफ्टी थ्री थाउजेंड आ गया। तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स का टोटल नोट नंबर फोर हम यहाँ पे लिख देंगे करंट असेट्स में, cash and cash equivalents note number four ये आ गया fifty three thousand, done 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 done. उसके बाद अगली चीज मेरी क्या है, what is the next thing after this? Next thing note number four के बाद नोट फाइव, एक लाख सोलह हजार प्लस पचपन हजार, तो ये आता है one lakh seventy one thousand, one lakh seventy one thousand, ठीक है। तो ये आ गया मेरा क्या चीज, ये आ गया finance cost, finance cost one lakh seventy one thousand, तो यहाँ पे वन लाख सेवेंटी वन थाउजेंड, ठीक है, फाइनेंस कॉस्ट आ गया। उसके बाद क्या चीज़ है, शेयर कैपिटल पच्चीस लाख, नोट नंबर सिक्स, तो शेयर कैपिटल यहाँ पे डायरेक्ट आ जाएगा नोट नंबर सिक्स, पच्चीस लाख, प्रेजेंटेशन उसका ऊपर नोट सिक्स में मिल जाएगा। उसके बाद क्या चीज़ है, नोट सिक्स के बाद note seven, long term borrowing eleven lakh forty five thousand, eleven lakh forty five thousand मेरा यहाँ पे आ गया, यस सर। तो long term borrowing note number seven, non current liability में लिखेंगे long term borrowing, note number seven, eleven lakh forty five thousand, ठीक है। उसके बाद अगली चीज अब क्या है, उसके बाद अगली चीज नोट सेवन हो गया, नोट एट पे आइए, अदर इनकम फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। तो other income note number eight fifty six thousand मेरा यहाँ पे आएगा।
अदर इनकम के बाद नेक्स्ट चीज क्या है? Note number 9, reserves and surplus was note 9। Reserves and surplus one lakh thirty nine, इसको खाली अभी टोटल मत करो, ये अभी के लिए रहने दो। बाकी सारे हो गए हैं क्या? यस सर, बाकी सारा मेरा हो गया है। ठीक है, तो रिजर्व्स एंड सरप्लस खाली रहने देना। अब आइएगा करंट ईयर पे। करंट ईयर पे आपका टोटल इनकम कितना आता है, तो टोटल इनकम निकाल लो, forty two lakh sixty eight thousand plus fifty six thousand, तो यह आ जाता है forty three lakh twenty four thousand. Forty three lakh twenty four thousand ये चीज़ आ गई। यस सर। और उसके बाद फिर परचेज ऑफ एस आई टी कुछ नहीं दिया था मेरे को, तो अब निकाल लेते हैं twenty three lakh nineteen thousand minus one lakh forty three thousand plus nine lakhs plus one lakh seventy one thousand plus four lakh seventy six thousand, ये आता है thirty seven lakh twenty three thousand. Total expenses thirty seven lakh twenty three thousand. Yes, ये चीज़ मेरी आ गई। तो अब total income minus total expenses छह लाख एक हजार, प्रॉफिट फॉर द ईयर आ गया छह लाख एक हजार। ये जो छह लाख एक हजार का मेरा प्रॉफिट है इस साल का, ये मेरा रिजर्व्स एंड सरप्लस में जाएगा, पीएनएल में ऐड होगा, add profit for the year, profit for the year छह लाख एक हजार। ये जो छह लाख एक हजार है वो ऐड करने के बाद ये सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड आता है, और ये जो सेवन फोर्टी आया नोट नाइन, ये सेवन फोर्टी मैंने रिजर्व्स एंड सरप्लस में दिखा दिया। अब ये चीज हो गई, तो अब बैलेंस शीट टैली करेंगे। बैलेंस शीट टैली करने पे आते हैं तो मेरा लाइबिलिटी का टोटल देखिए कितना आता है। पच्चीस लाख से चालू करता हूँ, पच्चीस lakh plus seven lakh forty thousand plus आता है eleven lakh forty five thousand plus two lakh eighty one thousand, ये होता है forty six lakh sixty six thousand. ठीक है, और फिर असेट्स में आते हैं तो असेट्स में तीस लाख पाँच हज़ार plus two lakh sixty five thousand plus eighty thousand plus four lakh forty thousand plus eight lakh twenty three thousand plus fifty three thousand, ये आता है forty six lakh sixty six thousand. Done. ठीक है, मजा आया कि नहीं सभी को? हे मित्रों, एवरीबॉडी समझा कि नहीं सभी को? समझा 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 समझा। Everybody clear with this? Everybody clear? Yes. Mohammad, that is available, uh, only in hard copies by ordering. It is not available in soft copy. Okay? तो चलिए यहां तक समझा सर। क्लास ओवर नहीं, क्लास ओवर नहीं है बेटा, बोला था ढाई घंटे की क्लास है, अभी तो कितना एक घंटा चालीस पैंतालीस मिनट हुआ है।
बहुत टाइम लगा बेटा, एग्जाम में आएगा भी उतने मार्क्स के लिए, और साथ में हम एक एक चीज समझे, एक एक चीज समझने के बाद किए, तो समझते टाइम टाइम लगता है ना, तो टेंशन नहीं है, क्योंकि एक बार समझ गया ना फिर वो फटाफट होता है। ओके चलो, तो यहाँ तक हमारा हो गया। यस, तो यहाँ से आगे बढ़ेंगे। अब कितने पेज का क्वेश्चन था? एक पेज, दो पेज, तीन पेज, चार पेज, बस चार ही तो पेज का था। क्या ही था इस क्वेश्चन में, एकदम चिल्लर सा क्वेश्चन था। एक और क्वेश्चन अभी देखते हैं, जरूरी नहीं है कि ये क्वेश्चन आज पूरा कवर करेंगे, ढाई घंटे की क्लास जरूर लूंगा, ढाई घंटे की क्लास होगी। ढाई घंटे में अगर ये पूरा हुआ तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं, कल कर लेंगे बचा हुआ, बट स्टार्ट तो कर ही सकते हैं। हाँ सर स्टार्ट तो कर ही सकते हैं। तो चलिए आते हैं इस क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन, ये वाला क्वेश्चन है जो एग्जाम में आया था बीस मार्क के लिए, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में आया था बीस मार्क के लिए। सर क्या मजाक कर रहे हो? हाँ मजाक नहीं कर रहा, सच्ची बीस मार्क के लिए आया था। तो ये वाला अभी सॉल्व कर लेते। ओके सर कर लो सॉल्व। आप लोग को दो मिनट की ब्रेक चाहिए, चलो दो मिनट की ब्रेक ले लो, इंजॉय करके आ जाओ। दो मिनट की ब्रेक ले लो, आपको टू मिनट्स की ब्रेक भी दे देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। ब्रेक पे जाने के पहले याद रखने का मित्रों, द कोड इज तेजस टेन। आप लोग को पसंद आती है पढ़ाई तो ये कोड जरूर यूज कीजिए प्लस आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे, एंड प्लस आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन से आप लोग हमारी दिसंबर की ग्रुप टू की बैच ज्वाइन कर सकते हो। यस, सो ये बैच आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हो। कौन सी वाली? Group two C A intermediate May twenty three Sankalp team की। यस, प्लस आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पे तेजस टेन कोड यूज करने का फर्स्ट दिसंबर से है। एंड जाओ ब्रेक ले लो, ब्रेक के बाद मिलते हैं। मैं यहीं पे हूं, आप लोग ब्रेक ले सकते हो, आप लोग ब्रेक ले सकते हो, मैं यहाँ पे बैठ जाता हूं, ठीक है। खाली जब तक ब्रेक है मैं स्ट्रीमिंग को ऑफ कर देता हूं, दो मिनट के लिए स्ट्रीमिंग पॉज हो जाएगी, ठीक है। रिज्यूमिंग कितने बजे? ट्वेल्व फोर्टी एट हो रहे हैं, तो ट्वेल्व फिफ्टी फाइव को रिज्यूम करना है। Class resumes at, class resumes at five P M. Okay, class resumes at twelve fifty five P M. Okay sir खाना खाया नहीं, आपकी क्लास के बाद खाएंगे खाना, अभी नहीं खाना है। तो ट्वेल्व फिफ्टी फाइव तक ब्रेक है, जाके एंजॉय कर लो। कोड इज तेजस टेन, सभी लोग याद कर लो, कोड है तेजस टेन। हाँ wow sir, what a code, what a player, सभी लोग याद कर लो। जाओ ब्रेक ले लो। मैं स्ट्रीमिंग तब for the last thirty five minutes of the day, जो लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं उन लोग को बीच में कोई ब्रेक की जरूरत नहीं, दे हैव पॉज्ड, वो लोग अपने हिसाब से पॉज वॉज करके ही देख रहे होंगे। तो आप लोग के लिए कोई वेलकम बैक नहीं, आप लोग के लिए सीधा अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। बाकी स्टूडेंट्स जो लोग लाइव देख रहे हैं उनके लिए ब्रेक थी अभी पांच से सात मिनट की।
ऑफलाइन मैराथन का कुछ बोल दो तब तक। ऑफलाइन मैराथन का बोलने के लिए मैं जितना तत्पर हूं उतना कोई नहीं है। बहुत सारी चीजें आपको बतानी है, but still waiting for something, still waiting for something and it is getting on my nerves now. तो बहुत इच्छा है आप लोग को ऑफलाइन मैराथन के बारे में चीजें बताने की, बट वेट करना पड़ रहा है, वेट करना पड़ रहा है। ओके चलो सर, नोट्स संकल्प बैच मई 23 के ग्रुप में भी सेंड कर देना प्लीज। संकल्प बैच मई 23 के ग्रुप में भी सेंड कर देना, ठीक है, कर देंगे। सर एडवांस्ड accounting कब से स्टार्ट करोगे बताओ ना sir. First of December 2022 for the May 2023 attempt. Yes, तो तब से हम स्टार्ट कर देंगे। सर कभी गुजरात में भी ले लो। हमारा प्लान था अहमदाबाद आने का, बट आई डोंट नो यार, प्लान्स तो हमारे बहुत सारे थे, बट अप्रूवल लेना पड़ता है इन लोगों से, तो अप्रूवल में यार चीज़ें स्लो होती जा रही है, अटक, कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते। चलो तो स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें। पटना में क्यों नहीं लिया सर? अब वही है, देखो टाइम भी लिमिटेड है लेने को तो। देखो दिल्ली, मुंबई, पुणे, अहमदाबाद, जयपुर और इंदौर, फिर उसके बाद, अ, कोलकाता, पटना, लखनऊ और चंडीगढ़, ये सारे बहुत हॉट एरियाज है सीए के। बट इसमें से अब समय लिमिटेड है तो कुछ कुछ एरियाज को शॉर्टलिस्ट करना पड़ता है बिकॉज लिमिटेड टाइम। घूमते ही रहेंगे तो फैकल्टीज बर्न आउट हो जाएगी उसमें, अगर सारी लोकेशंस कवर करने गए तो फैकल्टीज बर्न आउट हो जाएगी, उसका भी सेंस नहीं बनता। ठीक है, अब वही चीज़ है कि चीज़ें करना है अच्छे से। Now let's see, let's see, let's see, हाँ लेट्स सी। चलो स्टार्ट करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 7 पे सभी लोग आएंगे। Everybody please come to illustration number 7। Illustration number 6 हमने अभी कर लिया है, तो अब हम आएंगे इलस्ट्रेशन नंबर 7 पे। वेरी इंपॉर्टेंट इलस्ट्रेशन। चलो, you are required to prepare a statement of P and L and balance sheet from the following trial balance extracted from the books of International Hotels Limited. क्या काम है इनका? होटल्स का काम है, इंटरनेशनल होटल्स लिमिटेड। ठीक है, yes, as on thirty first March 2022, thirty first March 2022। अब इसमें क्या है, authorised capital divided into 5006% preference shares of 100 each. सबसे पहले ये देते हैं कि इनका कैपिटल है, तो ये अब मुझे एक एक करके ना आप लोग वापस चीजें बताऊंगे कि कौन सी चीज कहां पे आती है। तो ये ऑथोराइज्ड कैपिटल कहां पे आएगा मेरा, मुझे बताइए ऑथोराइज्ड कैपिटल कहां पे आएगा।
सर ये शेयर कैपिटल वाले में चले जाएगा, बिल्कुल ये हमारा चले जाएगा शेयर कैपिटल में। सर उसके बाद अब ये देखो ऑथोराइज कैपिटल में फिर subscribe preference capital, equity capital, तो ये पूरा का पूरा मेरा कहाँ पे जाता है, ये यहाँ से जो चालू होगा यहाँ से लेके यहाँ तक इक्विटी कैपिटल तक पूरा शेयर कैपिटल का ही दिया हुआ है। वेरी गुड, चलो अब उसके बाद ये कौन सा बिजनेस है, होटल्स का बिजनेस है, होटल्स का बिजनेस है। और इन्होंने देखो क्या परचेज किया, purchase of wines, cigarettes and cigars. Oh my god, इन्होंने वाइन परचेज किया, सिगी परचेज किया, सिगार। icai ने अपनी बुक में क्या प्रिंट कर दिया, ciggy and cigars. Oh my god, what is ICAI even thinking about. तो यहां पे purchase of wines, cigarettes and cigars, तो ये सब चीज जो लिखी है तो इसका हम क्या करेंगे, क्या करेंगे मुझे बताइए, what will we do. Sir ये क्या परचेज किया है इन्होंने, क्या परचेज किया है, what is it? SIT, very good very good very good. ये वाला जो परचेज है ना, this is SIT purchase. ये क्या है, स्टॉक इन ट्रेड। इसको जैसा लिया है वैसे के वैसे ही बेचेंगे। So this is purchase of stock in trade, ठीक है सर। फिर इन्होंने यहां पे नीचे में दिया है purchase of food stuff, food stuff भी दिया है, परचेज किया है। तो सर जो फूड स्टफ परचेज किया है वो कहां पे जाना चाहिए? सर जो फूड स्टफ, सब्जी भाजी ये सब परचेज किया है, इसका क्या करेंगे? Raw material, yes, so this is raw material purchased. Okay, उसके बाद wages and salary, sir wages कहां जाना चाहिए? Employee benefit expenses, employee benefit expenses. Sir फिर rent and taxes, sir rent and taxes ये कहां जाना चाहिए? डेबिट बैलेंस दिया है इसका रेंट एंड टैक्सेस का, सर एक्सपेंसेस है, other expenses. Laundry sir, laundry sir, laundry कहां जाएगा? होटल है, होटल का लॉन्ड्री का खर्चा साढ़े सात सौ का दिया है, तो सर कहां जाएगा? अदर एक्सपेंसेस। अब सेल्स की बात करते हैं तो सेल्स में देखो, सेल्स में वाइन, सिगी एंड सिगार, तो सर ये वापस क्या है? This is sale of SIT. और फिर फूड, सेल ऑफ फूड मतलब sale of finished goods, finished goods, finished goods, ठीक है। तो ये चीज यहां पे है, तो ये हमारा क्या चीज हो जाएगा, ये हमारा यहां पे आ जाएगा क्या चीज, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। ये मेरा आ जाएगा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। ये चीज clear, this is what, this is revenue from operation. फिर कोल एंड फायरवुड, ये चीज यहां पे दी है, तो सर कोल एंड फायरवुड ये क्या है, इनके एक्सपेंसेस वाली चीज है, तो अदर एक्सपेंसेस में जाएगा। Carriage and cooliage sir other expenses में जाएगा। Sundry expenses sir other expenses में जाएगा। एडवर्टाइजिंग सर अदर एक्सपेंसेस में जाएगा। सर रिपेयर्स अदर एक्सपेंसेस में जाएगा। अब रेंट ऑफ रूम्स मुझे बताइए जल्दी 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 जल्दी, रेंट ऑफ रूम्स कहां पे आएगा? होटल का बिजनेस है सर, ये लोग का काम है रूम रेंट पे देना, तो उससे जो इनकम होती है वो कहां पे आती है सर? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस, ये इनका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है।
सर बिलियर्ड्स टेबल है इनके पास, वो होटल्स के पास बिलियर्ड्स टेबल होता है, वो बिलियर्ड्स टेबल भी लोग यूज करते हैं, तो इससे इनको इनकम होती है, revenue from operations. Miscellaneous receipts, अब होटल की मिसलेनियस रिसीट्स है, मिसलेनियस रिसीट्स, तो होटल के धंधे से मिसलेनियस रिसीट्स है इनकी, कहां पे आएगा मुझे बताइए, कहां पे आएगा? अदर एक्सपेंस। अरे ए लाला मिसलेनियस रिसीट्स है और क्रेडिट बैलेंस है, एक्सपेंस कहां से हुआ? अरे एक्सपेंस कहां से हुआ? अदर इनकम, आप चाहो तो इसको अदर इनकम में ले सकते हो, आप चाहो तो इसको रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। सर क्यों? मिसलेनियस रिसीट्स है ना। अरे बेटा एग्जाम्पल होटल की कोई सर्विस ली आपने, होटल से कार्ड्स बुलाए, आपको कार्ड्स खेलना था अपने रूम में, आपने होटल से कार्ड्स बुलाए, तो ये होटल को उससे इनकम हुई, तो ये भी क्या है, ऑपरेशंस करते हुए होटल को कुछ इनकम हुई, तो ये मिसलेनियस रिसीट्स भी है, ये छोटी मोटी रिसीट्स है, पर क्या ये ऑपरेशन से रिलेटेड है? हाँ सर, तो ये हमारा यहां पे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में भी आ सकता है। ओके, ये रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में भी आ सकता है। उसके बाद डिस्काउंट रिसीव्ड, सर अगेन ये क्या है? डिस्काउंट रिसीव्ड है, तो ये इनकम है, इनकम, एक्सपेंस नहीं है। एक्सपेंस के लिए डेबिट बैलेंस होना जरूरी है। सर ये है हमारा इनकम, ये कहां पे आएगा डिस्काउंट रिसीव्ड मुझे बताइए? ये आएगा other income, transfer fees other income. इसके बाद freehold land and building, sir ये जाता है पीपीई में, बिल्कुल सही। फर्नीचर एंड फिटिंग्स जाता है पीपीई में। इसके बाद inventory on first April 2011, sir opening date पे इन्वेंट्री है, ओपनिंग डेट पे इन्वेंट्री, ये जो इन्वेंट्री है फर्स्ट अप्रैल 2011 को, ये कहां पे आएगा मुझे बताइए, ये कहां पे आएगा? ओपनिंग इन्वेंट्री जो है सर, सबसे पहले स्टॉक इन ट्रेड की इन्वेंट्री, तो सर स्टॉक इन ट्रेड की अगर ये इन्वेंट्री है तो ये आता है चेंजेस इन इन्वेंट्री में, चेंजेस इन इन्वेंट्री, ठीक है। फिर इन्होंने दिया है इन्वेंट्री काय की, फूड स्टफ, रॉ मटेरियल की, तो सर ये कहां पे आएगा? ये आएगा कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड, ये रॉ मटेरियल की इन्वेंट्री है। Okay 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 okay, yes. फिर कैश इन हैंड आएगा, cash and cash equivalents in the current assets, cash with bankers, cash and cash equivalents in the current assets, मिले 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 अदर एक्सपेंसेस में जाएगा। फिर 2000 डिबेंचर्स ऑफ रुपीज 100 ईच, सर ये 2000 debentures credit balance sir loan लिया है मैंने, बोरोइंग है बोरोइंग, तो ये आएगा मेरा non current liability. Non current liability में long term borrowing, very good very good, non current liability में ये आता है मेरा लॉन्ग टर्म बोरोइंग के अंडर में। फिर पीएनएल अकाउंट मेरा आएगा रिजर्व्स एंड सरप्लस में, ट्रेड पेएबल्स मेरा आएगा करंट लाइबिलिटीज में। सर उसके बाद फिर क्या चीज दी है, उसके बाद क्या चीज दी है, तो और भी चीजें इन्होंने दी है। मां कसम सर कितना सा क्वेश्चन है ये बेटा, एकदम छोड़ू सा क्वेश्चन है, एकदम छोड़ू सा क्वेश्चन, ठीक है, टेंशन वाली कोई बात ही नहीं है। इसको पहले हटाओ, क्लियर पेज, ठीक है। तो चलो अब इसके बाद क्या चीज है, अब ट्रेड रिसीवेबल्स। तो ट्रेड रिसीवेबल्स सर आएगा करंट असेट में। इन्वेस्टमेंट्स, इन्वेस्टमेंट्स कहां पे आएगा sir? Non current investments under non current assets. Goodwill at cost आएगा इंटेंजिबल में, जनरल रिजर्व आएगा सर रिजर्व्स एंड सरप्लस में। ये चीज सभी को क्लियर यहां तक? यस सर। फिर अब यहां पे इनका ट्रायल बैलेंस हो गया खत्म, ये यहां पे ट्रायल बैलेंस खत्म हो गया। फिर कुछ एक्स्ट्रा चीजें दी है, ये जो एक्स्ट्रा चीजें दी है ये कहां पे आएगी सर? अब ये जो एक्स्ट्रा चीज है इन सब के आएंगे डबल इफेक्ट, क्योंकि ये ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया है, तो ये सारी की सारी एक्स्ट्रा चीजों के आएंगे हमारे डबल इफेक्ट। ये चीज सभी को क्लियर? जिसमें सबसे पहले ये लोग देते हैं क्या चीज, वेजेस एंड सैलरीज आउटस्टैंडिंग। तो sir wages and salaries outstanding, sir इसका इफेक्ट क्या होता है, जर्नल एंट्री क्या होती है इसकी? वेजेस को डेबिट करते और वेजेस पेबल को क्रेडिट करते। तो सर जो वेजेस डेबिट हुए हैं वो कहां पे जाएगा? वो जाएगा इंप्लॉई बेनिफिट एक्सपेंसेस में, और जो वेजेस आउटस्टैंडिंग या वेजेस पेबल क्रेडिट हुए हैं वो जाएगा मेरा करंट लाइबिलिटी में। ये चीज सभी को क्लियर? उसके बाद इन्वेंट्री ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेल्व, ये क्लोजिंग स्टॉक दिया है, क्लोजिंग स्टॉक। तो सर क्लोजिंग स्टॉक कहां पे आएगा बताइए? Wines, cigarettes and cigars, sir ये closing stock of stock in trade है, ठीक है, स्टॉक इन ट्रेड का क्लोजिंग स्टॉक है। तो सर ये वाली चीज कहां पे जाती है? ये एसआईटी जो है, एसआईटी का कहां पे जाएगा मुझे बताइए। तो सर देखो ये एक क्लोजिंग स्टॉक तो मेरा जाएगा कहां पे सर? एसआईटी है, मतलब ये हम लेंगे चेंजेस इन इन्वेंट्री में, चेंजेस इन इन्वेंट्री में। और सर इसका सेकंड इफेक्ट कहां पे जाएगा सर? करंट असेट्स में जाएगा, करंट असेट्स में क्लोजिंग स्टॉक। ये चीज क्लियर? यस सर। फिर इन्होंने फूड स्टफ का दिया है, मतलब रॉ मटेरियल का क्लोजिंग स्टॉक, रॉ मटेरियल का क्लोजिंग स्टॉक। तो रॉ मटेरियल का क्लोजिंग स्टॉक कहां पे जाएगा सर? ये भी दो जगह जाएगा, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम में और फिर आएगा करंट असेट में क्लोजिंग स्टॉक में। ये चीज क्लियर है सभी को? यस सर, ये चीज क्लियर। इसके बाद क्या चीज कहते हैं? डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन इन्होंने दिया है फर्नीचर फिटिंग्स पे पांच परसेंट। तो सर अगेन इसके दो इफेक्ट आने चाहिए, तो ये डेप्रीसिएशन का एक इफेक्ट कहां पे जाएगा सर? पीपी में से लेस हो जाएगा फर्नीचर फिटिंग्स में से। और दूसरा इफेक्ट कहां पे आएगा? दूसरा इफेक्ट कहां पे आएगा? दूसरा इसका इफेक्ट कहां पे आएगा मुझे बताइए? फर्नीचर एंड फिटिंग्स के बाद सर एक इसका डेप्रीसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन में पीएनएल में जाएगा। वैसे ही लैंड एंड बिल्डिंग पे जो टू परसेंट है उसका एक इफेक्ट आएगा, पीपीई में से माइनस हो जाएगा, और दूसरा इफेक्ट इसका कहां पे आएगा सर? इसका भी डेप्रीसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन में आ जाएगा सेकंड इफेक्ट। तो ये चीज सभी को clear, depreciation and amortisation. Okay, everybody clear with this? Everybody clear?
तो यहां तक सभी को सारी चीजें क्लियर। ऊपर का केवल एक चीज आपको क्लियर करवाना है, ये जो परचेजेस है, ये परचेजेस का इफेक्ट कहां पे आएगा? ये परचेजेस का इफेक्ट मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं किया था, खाली बोला था ये स्टॉक इन ट्रेड का परचेज है और ये वाला रॉ मटेरियल का परचेज है। तो स्टॉक इन ट्रेड का जो परचेज है उसको कहां लिखते हैं सर? उसको हम सेपरेटली पीएनएल में दिखाते हैं, purchase of stock in trade, इसको ऐसे दिखाते हैं। और जो रॉ मटेरियल का परचेज है उसको किस नाम से दिखाते हैं? रॉ मटेरियल का पूरा एक अलग पॉइंट बनता है, cost of material consumed, COMC, कोम्बड़िक, ठीक है। यस, तो ये चीज अब सभी को क्लियर हुई, ये चीज सभी को क्लियर, जितनी चीजें हमने स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक पढ़ी ये सभी को क्लियर। इस पे icai ने 20 मार्क्स का क्वेश्चन दिया था बच्चों को। क्या है इस क्वेश्चन में? कुछ भी नहीं है। और बच्चे क्वेश्चन पढ़ के बोलते हैं सर ये क्वेश्चन तो समझ में ही नहीं आ रहा। अरे भैया क्या है, 11th में ये पढ़े थे ये सारी चीजें कि कौन सी चीज को कहां पे डालना, अभी केवल उसको प्रेजेंटेशन अच्छा कर रहे हैं, कुछ समझने वाली बात ही नहीं है, ठीक है। सर पीडीएफ कहां से मिलेगी एएस की? बेटा एएस की कोई पीडीएफ नहीं है, वो केवल हार्ड कॉपी पे ऑन ऑर्डर मिलता है, ठीक है। चलिए तो अब लास्ट पॉइंट इसका पढ़ लेते हैं। Last point, equity capital on 1 April 2021। तो जो इक्विटी कैपिटल है ऑन 1 अप्रैल 2021 स्टूड एट 7,20,000। तो हमारा इक्विटी कैपिटल साल के शुरुआत में 7,20,000 था, that is 6,000 shares fully paid, तो 6,000 शेयर थे फुल्ली पेड। 2,000 शेयर्स 60 पेड, तो 2,000 पे 60 पेड था। तो अब देखो साल के शुरुआत में हमारे इक्विटी की ये लोग बात करते हैं कि साल के शुरुआत में बच्चों क्या था, आपके पास ना 6,000 शेयर्स थे, फुल्ली पेड अप थे, तो ये 100 था, इस पे पेड अप, तो ये कितना हो गया 6 लाख। और 2,000 शेयर्स था जिस पे कितना पेड अप था, 60 पेड अप था, तो ये कितना हो गया, ये हो गया मेरा 1,20,000, तो 7,20,000 वैसे हो गया। और इन्होंने क्या बोला है, साल की शुरुआत में भी 7,20,000 ही हमारा इक्विटी कैपिटल था, तो उसका इन्होंने बाइफर्केशन दे दिया, ठीक है। Directors made a call of 40 per share on 1 October 2021। अब जो ये 2000 शेयर थे उस पे 40 का कॉल किया। फिर बोलते हैं a share holder could not pay the call on 100 shares, तो 2000 में कॉल किया, 2000 पे कॉल किया, 2000 इंटू 40 मतलब कितना हो गया सर, 80,000 का इन्होंने कॉल किया, जिसमें से एक शेयर होल्डर है जिसके पास 100 शेयर है, उसने ये 40 पे नहीं किया, तो 4000 पे नहीं हुआ। तो अब आया कितना हमारे पास सर, आया है हमारे पास कितना, 76,000, ठीक है, जगह थोड़ी कम है बट वो 76,000 हमारे पास आया। उसके बाद बोलते हैं a shareholder could not pay the call on 100 shares and his shares were then forfeited. तो ये 100 शेयर को हमने फोरफीट भी कर दिए।
और फिर उसको रीइश्यू भी किए at rupees 90 per share as fully paid. Oh my God, इसको 90 पर शेयर में हमने रीइश्यू किए। The directors declared a dividend of 8% on equity shares on 2nd April 2012. चलो ये पॉइंट को छोड़ दो, इसके पहले मुझे ये वाला पूरा पॉइंट इंटरप्रेट करना है, तो इसके लिए मैं एक एडिशनल पेज ऐड करता हूं और वो पेज मैं आपको पूरा इंटरप्रेट करके बताता हूं। चलिए, तो साल के शुरुआत में इन्होंने क्या बोला कि हमारे पास शेयर कैपिटल कितना था। सर हमारे पास जो शेयर कैपिटल था वो कुछ इस प्रकार था। शेयर कैपिटल की अगर हम बात करें तो हमारे शेयर कैपिटल में सर कितने 2000 शेयर्स थे जो फुल्ली पेड अप थे, कि-, कितने थे? 6000 फुल्ली पेड अप थे। हाँ, 6000 शेयर्स थे जो फुल्ली पेड अप थे। 6000 इंटू 100 ये इतना फुल्ली पेड अप था। यस, तो ये 6 लाख हो गया। 2000 शेयर्स थे जो 60 पेड अप थे, तो ये 1,20,000 हो गया। यस, ये कितना हो गया? 1,20,000। तो साल के शुरुआत में कितना था? 7,20,000 था हमारे पास साल के शुरुआत में, 7,20,000। ठीक है, फिर इन्होंने क्या किया? कॉल किया। यस सर, इन्होंने उसके बाद में कॉल किया 2000 पे 40, मतलब सर 80,000 का कॉल किया। हाँ, 80,000 का कॉल किया, तो अब शेयर कैपिटल में कितना आ गया? शेयर कैपिटल में मेरा सर टोटल अब आ जाता है 8 लाख रुपए। तो मेरा इक्विटी शेयर कैपिटल का टोटल कितना हो गया? 8 लाख। बट सर अब क्या हुआ, मैंने कॉल तो कर लिया, बट कॉल करने के बाद ये 2000 इंटू 40 में से 100 इंटू 40 तो रिसीव ही नहीं हुआ, और वो रिसीव नहीं हुआ तो मैंने क्या किया, रिसीव नहीं हुआ तो मैंने क्या किया, उसको फोरफीट किया। चलो, तो अब इसमें से मैं क्या करता हूं, 100 इंटू 40 को फोरफीट कर देता हूं। सर 100 इंटू 40 को फोरफीट किया तो ये मेरे शेयर कैपिटल में से कम हो गया। यस सर, ये 4000 शेयर कैपिटल में से कम हो गया। तो अब शेयर कैपिटल मेरी कितनी बची सर? अब जो शेयर कैपिटल मेरे पास बची है दैट इज 7,96,000। फिर ये लोग बोलते हैं कि आपने क्या किया है, अब ये शेयर्स को जो फोरफीट किए थे उसको वापस री इशू कर दिया। तो सर री इशू किया तो वापस अब मेरा शेयर कैपिटल कितने से बढ़ गया? शेयर कैपिटल कितने से बढ़ गया? 4000 से बढ़ गया। हाँ, क्योंकि ये री इशू हो चुका है। तो सर अब मेरे पास फाइनल शेयर कैपिटल कितना है? सर 8 लाख का मेरे पास फाइनल इक्विटी शेयर कैपिटल है। ये चीज सभी को क्लियर कि मेरे पास फाइनल शेयर कैपिटल कितना है। मेरे पास जो फाइनल शेयर कैपिटल है that is rupees 8 lakh. Final share capital जो है that is rupees 8 lakh. But यहां पे अब क्वेश्चन में देखो इन्होंने क्या किया है, फाइनल जो शेयर कैपिटल है ना वो 8,05,000 दिखाया है, वो शेयर कैपिटल अभी 8 लाख आ रहा है। तो सर ये कैसे हुआ? तो देखिए ये कैसे हुआ, इन्होंने क्या किया। अब ना हमें पूरी एंट्री समझनी पड़ेगी यहां पे। ये और ये तो ओपनिंग बैलेंस था, 7,20,000 ओपनिंग बैलेंस था। अब यहां से लेके यहां तक की पूरी एंट्री समझनी पड़ेगी क्या हुई है। तो देखो सबसे पहले कंपनी ने जब कॉल किया, कंपनी ने जब कॉल किया तो क्या एंट्री होगी मुझे बताइए। सर यहां पे ये 2000 इंटू 40 का कॉल हुआ तो यहां पे होगा इक्विटी शेयर कॉल डेबिट, Equity share call debit 80,000 to equity share capital. ये सभी लोग लिखना मेरे साथ तो समझेगा, नहीं तो बाद में समझेगा नहीं, अभी तो समझ जाएगा बट लिखोगे नहीं तो भूल जाओगे और फिर कंफ्यूजन होगा। यस, तो सर ये इक्विटी शेयर कैपिटल यहां पे क्रेडिट हुआ इसलिए उसको यहां पे हमने जोड़ दिए, ठीक है सर। बट अब 2000 में से 100 पे तो पैसे ही नहीं आए, तो कितने पे पैसे आए सर? 1900 पे। तो अब एंट्री क्या हुई? बैंक अकाउंट डेबिट कितना? 1900 इंटू 40। सर जो पैसे नहीं आए वो कहां पे जाएगा? कॉल्स इन अरियर्स में जाएगा। जो पैसे नहीं आए वो कहां पे जाएगा? Calls in arrears debit 100 into 40, ठीक है। और, और, और क्रेडिट क्या होगा? टू इक्विटी शेयर कॉल कितना? 2000 इंटू 40। ये चीज क्लियर? ये हो गया 2000 इंटू 40। सभी के दिमाग में बात गई यहां तक? Everybody clear with this? Everybody clear? 100% 100% clear यहां तक? किसी को इसमें कोई भी डाउट, किसी को इसमें कोई भी डाउट नहीं। सर फिर क्या बोले, ये 100 शेयर्स को तो हमने फोरफीट भी कर दिया, तो अब फोरफीट करो। सर शेयर फोरफीट किया तो कैपिटल खत्म किया, कैपिटल खत्म तो कैपिटल डेबिट, तो इक्विटी शेयर कैपिटल को हम करेंगे डेबिट। सर ये जो 100 शेयर का कैपिटल मैं डेबिट कर रहा हूं, ये पहले क्रेडिट कितने से हुआ था? हर एक शेयर सर 100 रुपए से क्रेडिट हो चुका था। ये 100 शेयर सर ये 2000 में इंक्लूडेड थे, ये 2000 पहले 60 से क्रेडिट हुआ था और ये 2000 बाद में 40 से क्रेडिट हुआ था, मतलब पूरा 100 से क्रेडिट हो चुका था। मतलब ये 100 शेयर जो अभी फोरफीट कर रहा हूं वो पहले 100 से क्रेडिट हो चुके थे, तो अब फोरफीचर के टाइम वो पूरे 100 से डेबिट हो जाएंगे। सर इस पे हमारे कितने रुपए आने बचे थे? सर 40 रुपए। क्या वो अब आएंगे? सर वो अब नहीं आएंगे, वो 40 रुपए नहीं आएंगे तो उसको क्रेडिट कर दो। जब आने वाले थे पहले तो वो डेबिट बैलेंस था, रिसीवेबल, अब नहीं आ रहे तो उसको क्रेडिट कर दो। To calls in arrears, to calls in arrears कितना? 100 इंटू 40। और सर यही शेयर्स पे पहले से 60 रुपए आ चुके थे, यही शेयर्स पे पहले से 60 रुपए आ चुके थे, तो वो 60 रुपए का मैं क्या करूं? वो सर पहले से आ चुके थे ना मेरे पास, वो 60 रुपए मेरे पास पहले से आ चुके थे, वो मैं रिटर्न नहीं करने वाला हूं, वो मेरे पास दबा के रख लूंगा, वो प्रॉफिट हो गया, क्योंकि अब शेयर भी मैंने वापस ले लिया और वो पैसे भी मैंने रख लिए, अंटा लिए, जेब में डाल दिए, प्रॉफिट। तो उसको कहते हैं शेयर फोरफीचर, वो प्रॉफिट को कहते हैं शेयर फोरफीचर। कितना सर? 60, 100 इंटू 60। ओ यस। अब देखो ये एंट्री काय की हो गई, ये फोरफीचर की एंट्री हो गई। फोरफीचर के बाद अगली एंट्री अब क्या आती है, सभी लोग ध्यान से सुनना। फोरफीचर के बाद नेक्स्ट एंट्री क्या आएगी? नेक्स्ट एंट्री सर अब उसको री इशू करेंगे। सर री इशू किए, हर एक शेयर को कितने में री इशू किए? 90 रुपए में। तो अब मेरी एंट्री आ जाएगी बैंक अकाउंट डेबिट सर 100 शेयर को 90 रुपए में हमने रीइश्यू किए। बैंक में पैसा क्यों आया, हमारे पास पैसा क्यों आया? क्योंकि शेयर रीइश्यू किए, तो क्रेडिट क्या करूंगा? इक्विटी शेयर कैपिटल। पैसा क्यों आया? क्योंकि उसके बदले में हमने कैपिटल दिया। कैपिटल कितने का दिया है? हंड्रेड इंटू हंड्रेड, सौ रुपए का कैपिटल दिया मैंने सर। तो मतलब हंड्रेड इंटू टेन क्या हो गया? मैंने डिस्काउंट दिया। ये जो डिस्काउंट है ना, ये डिस्काउंट में डेबिट नहीं होता, ये शेयर फोरफीचर में डेबिट होता है। सर क्यों बेटा? ये शेयर फोरफीचर में इसलिए डेबिट होता है क्योंकि जब हमने फोरफीट किए थे तो इसी शेयर पे हमें 60 रुपए का प्रॉफिट हो गया था, क्योंकि हमने शेयर भी ले लिए और पहले से 60 रुपए आके रखे हुए थे, तो ये, ये शेयर फोरफीट करने पे 60 का प्रॉफिट। इसी शेयर को जब री इशू कर रहा हूं तो 10 का उस पे लॉस हो रहा है, तो इसीलिए ये प्रॉफिट और लॉस को दोनों को मैं एक ही अकाउंट में ट्रीट करता हूं, शेयर फोरफीचर। ठीक है, अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ मेरा शेयर कैपिटल कितना हो गया? मेरे शेयर कैपिटल का बैलेंस सर आफ्टर री इशू 8 लाख रुपए बराबर हो चुका है। 8 लाख रुपए का बराबर बैलेंस बच रहा है शेयर कैपिटल में, क्योंकि सर 7,20,000 तो था, फिर 80,000 क्रेडिट हुआ तो कितना हुआ? 8 लाख हो गया। ये देखो 80,000 क्रेडिट हुआ तो 8 लाख हुआ। फिर सर क्या हुआ? फिर उसके बाद मैंने शेयर फोरफीट किया तो क्या हुआ सर? शेयर मैंने फोरफीट किया, एक सेकेंड मैंने यहां पे कुछ गलत किया, शेयर मैंने फोरफीट किया, ठीक है, तो शेयर फोरफीट किया तो अब क्या हो गया? शेयर अगर मैं फोरफीट करता हूं तो 100 इंटू हंड्रेड से डेबिट होता है, मतलब कितना सर यहां पे 10,000 से डेबिट हुआ, तो अब ये कितना बचा? ये बचा मेरा 7,90,000। और सर देखो री इशू किया तो वापस ये कैपिटल मैंने इशू किया कितना? 100 इंटू हंड्रेड, तो अब सर ये 10,000 से वापस बढ़ गया, तो अब ये कितना आ गया? 8 लाख रुपए पे आ गया। तो शेयर कैपिटल में तो 8 लाख रुपए ही होने चाहिए सर, उससे एक भी रुपया ज्यादा नहीं। पूरा मैंने आपको एंट्रीज के थ्रू बता दिया। ये 720 में 80,000 क्रेडिट माइनस 10,000 प्लस 10,000, तो 8 लाख रुपए हो गया सर। अब ये एंट्री से देखो और क्या हुआ है। ये एंट्री से सर एक और चीज क्रिएट हुई है मेरी शेयर फोरफीचर की। शेयर फोरफीचर में सर कितना बैलेंस दिख रहा है हमको? यहां पे शेयर फोरफीचर में बैलेंस है 6,000, जिसमें से सर यहां पे 1,000 का डिडक्ट हो गया, तो शेयर फोरफीचर का नेट बैलेंस अब कितना है? 5,000। ये मेरा रिजर्व्स एंड सरप्लस में 5,000 का बैलेंस दिखना चाहिए। ये वाला जो बैलेंस है ना, कहां पे दिखना चाहिए यारो? रिजर्व्स एंड सरप्लस में दिखना चाहिए। इन्होंने ये 5,000 के बैलेंस को कहां पे दिखा दिए? इन्होंने यहां पे ऐड करके दिखा के इसको 8,05,000 बना दिए। तो इन्होंने क्या ये सही किए क्या? नो सर, आप देख लो पूरे क्वेश्चन में कहीं भी आपको ये शेयर फोरफीचर का 5000 का बैलेंस नहीं दिखेगा। अगर साल भर में ये सारे इफेक्ट हुए तो शेयर फोरफीचर भी तो दिखना चाहिए कि नहीं दिखना चाहिए? हाँ सर, शेयर फोरफीचर दिखना चाहिए। बट क्या दिख रहा था share forfeiture? Sir share forfeiture ऊपर के पूरे क्वेश्चन में कहीं नहीं दिख रहा था। मतलब ये जो शेयर फोरफीचर का 6000 माइनस 1000 ये 5000 का बैलेंस था, वो भी इन्होंने यहां पे जोड़ के इसको 8,05,000 कर दिया। तो 5000 हमने इसमें से हटाना पड़ेगा, इसको 8 लाख पे दिखाना पड़ेगा और 5000 को हम रिजर्व्स एंड सरप्लस में शेयर फोरफीचर के नाम से दिखाएंगे। किस नाम से? शेयर फोरफीचर के नाम से। ये चीज सभी को क्लियर हुआ? ये चीज सभी को क्लियर, 100% क्लियर। किसी को यहां तक कोई भी doubt? Anybody having any doubt with what I just explained over here? Anybody, anybody, anybody? No doubts, no doubts, no doubts, no doubts, no doubts. ठीक है, चलो तो ये क्वेश्चन अभी तक यहां पे समझा। अभी तक मैंने आपको क्या समझाया? यहां तक मैंने आपको ये क्वेश्चन समझा दिया। लास्ट पॉइंट अभी भी मेरा समझाना बचा है। द डायरेक्टर्स डिक्लेयर्ड, अब ये लास्ट पॉइंट पे आ जाओ, ये वाला point. Directors declared a dividend of 8% on equity shares on 2nd April 2012. Sir हमारा ईयर एंडिंग कब का है? 31st मार्च 2012 या 22? तो 31st मार्च 2022 को ईयर एंडिंग है। ईयर एंडिंग के 2 दिन बाद डिविडेंड डिक्लेयर हुआ। डिविडेंड डिक्लेयर की एंट्री ये financial statements में कुछ भी नहीं दिखेगी। डिविडेंड डिक्लेयर का इफेक्ट आता है in the financial statements of the year in which the dividend is declared. तो ये चीज भी सभी लोग यहां पे याद रख लो, ये चीज भी सभी लोग यहां पे याद रख लो। पहले ही नोट लिखवा दे रहा हूं, note, effect of dividend is given, effect of dividend declared, dividend declared is given in the financial year, is given in the financial year in which, in which the dividend is declared, is given in the financial year in which the dividend is declared. तो इस क्वेश्चन में उसका इफेक्ट कब आएगा? 22-23 में आएगा, 22-23 में इसका इफेक्ट आना चाहिए। हम कौन से financial statements अभी बना रहे हैं? हम बना रहे हैं 21-22 के financial statements. Another very important point. तो डिविडेंड का पॉइंट आपको यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए दिया है, कंफ्यूज होना मत, कंफ्यूज होना मत, कंफ्यूज होना मत। ये चीज सभी को clear, absolutely clear, 100% clear with all of you. ये पॉइंट भी हंड्रेड परसेंट क्लियर हुआ गया सबके दिमाग में? यस यस यस। तो ये अभी हमने क्वेश्चन पढ़ा, क्वेश्चन की सारी चीजें यहाँ पे एनालाइज की और एनालाइज करके बस अब इसको सॉल्व करना बाकी है। क्या हमारे पास आज इतना टाइम है कि इसको सॉल्व कर पाएंगे? नो सर, आज तो हमारे पास इतना टाइम दिख नहीं रहा है। तो हम इसको कब सॉल्व करेंगे? कल के लेक्चर में, लेक्चर नंबर टू में। कल जो हमारा लेक्चर नंबर टू होगा, लेक्चर नंबर टू कौन सी तारीख को? सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर, छः दस दो हज़ार बाईस। लेक्चर नंबर टू में हम इसको सॉल्व करेंगे। यारो ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन था एग्जाम में, तो कल का लेक्चर कोई भी मिस मत करना। सर कल क्या खाली ये एक क्वेश्चन होगा? नहीं, इसके बाद हम करेंगे मैनेजीरियल रेम्यूनरेशन। नेक्स्ट हम क्या करेंगे? मैनेजीरियल रेम्यूनरेशन पढ़ेंगे, और मैनेजीरियल रेम्यूनरेशन के बाद नेक्स्ट हम क्या करेंगे? डिविडेंड डिक्लेरेशन का पढ़ेंगे। ठीक है, तो डिविडेंड और मैनेजीरियल रेम्यूनरेशन ये दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है इस चैप्टर के, वो भी कल हम कवर करेंगे। सो लेक्चर नंबर टू कल कितने बजे होगा? हमारा इलेवन ए एम को होगा। उसका लेक्चर बन चुका है, सभी लोग जाके लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशंस ऑन कर दो। आज का सेशन पसंद आया हो तो आज का सेशन भी, आज का लेक्चर भी लाइक कर लेना। जेन्युइन एक फीडबैक देते हुए जाना, जाने के पहले कि क्या आज की चीज़ आपको पसंद आई, आज जो पढ़ाया पसंद आया, चैप्टर में क्लैरिटी बढ़ी, ऐसा लगा कि भाई ने जो पढ़ाया, लॉजिक पढ़ाया पीएनएल बैलेंस शीट का, वो आज के पहले देख के icai ने जानबूझ के ये पॉइंट क्वेश्चन में डाला है। Yes, already did, already did, जिन्होंने ऑलरेडी लाइक कर दिया है, thank you so much, thank you so much, thank you so much. सात और आठ तारीख को हम ब्रांच accounting का Mega Marathon करने वाले, तो वो भी मिस मत करना। सात और आठ तारीख को ब्रांच accounts का Mega Marathon होने वाला है, तो वो भी, उसका भी लेक्चर शायद बन गया होगा, बन गया होगा तो उसको भी लाइक करके रखना, नोटिफिकेशंस ऑन रखना। एंड यारो Tejas ten is the code, team Sankalp के साथ Group 2 के लिए प्लस आइकॉनिक पे जरूर जुड़िए, तेजस टेन कोड यूज करिए। आज का लेक्चर पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में भी सब में बताइए, आज का लेक्चर पसंद आया तो अपने दोस्तों को भी सबको बताइए कि वो हमारे साथ Unacademy में जुड़ के पढ़ सकते हैं। बहुत, अ, ज्यादा क्लैरिटी आई, ओके यस सर, बहुत मजा आया। सारथी का रिमेनिंग यूट्यूब पे, जितना भी रिमेनिंग है सब यूट्यूब पे होगा, और सारथी में भी जो हुआ है वो यूट्यूब पे वापस री रिवाइज भी हम करेंगे। सर अब मुझे ये डाउट आ रहा है कि बच्चे इस चैप्टर को छोड़ के क्यों जाते हैं, क्योंकि आज के पहले तू भी शायद इसको छोड़ के जाता था, इसलिए वो लोग भी छोड़ के जाते हैं। तो आपके फ्रेंड्स होंगे और आपको ये सेशन पसंद आया होगा तो do suggest it to your friends. Okay, awesome session sir, thank you so much, thank you so much guys, thank you so much. और यारो Unacademy की वेबसाइट पे जाके आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो। Unacademy की वेबसाइट को कैसे ऑपरेट करते हैं, तो ये unacademy dot com की वेबसाइट है। You just have to go on this website and click on get subscription. Get subscription में प्लस आइकॉनिक लाइट वाले हैं, तो मैं सपोज प्लस पे क्लिक करता हूं तो प्लस पे आपके पास ऑप्शंस आते हैं ये।
प्लस पे आप जाते हो and if you like the way I teach you can use my code Tejas ten, T E J A S one zero and apply the code. जो भी बेस्ट पॉसिबल discounts है अभी के या जो भी टाइम पे आप सब्सक्रिप्शन लेते हो वो आपको मिल जाएगा। तो do apply the code. आपको यहाँ पे देखो अब डिस्काउंटेड रेट्स पे आ चुका है। So that's how you can take subscription on Unacademy plus iconic या लाइट, जो भी लाइट सब्सक्रिप्शन लेना मत, उसमें लेक्चर्स का एक्सेस नहीं मिलता है। प्लस या आइकॉनिक में आपको लेक्चर्स का एक्सेस मिलता है। सो, संकल्प मई 23 के लिए हमारे साथ जुड़िए, Group 2 के लिए तेजस 10 कोड यूज कीजिए। मिलते हैं कल की क्लास में। Thank you so much guys, thank you so much, thank you so much. मिलते हैं कल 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 कल। I am from Andhra Pradesh Varshita, I am from Nagpur Maharashtra. You are Superman, you are Spiderman, you are one woman man. Yes, I am one woman man. My wife and Nora Disha obviously. Okay, तो सर मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि आप इतना अच्छा कैसे पढ़ाते हो। अरे मेरे भाई thank you so much, thank you so much. Okay चलिए, thank you so much everybody. मिलते हैं कल की क्लास में, लेक्चर नंबर।